नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सबका आज के सेशन में फिर से Competition Community पर स्वागत करता हूं। आज का जो हम लोग सेशन है, जिस तरह हम लोग पहले बता चुका हूं कि हम लोग एसआई का जो है सो सीजीएसआई का जो सीरीज चला रहे हैं उसका जो आज दूसरा वीडियो होगा। आज के वीडियो में जिन टॉपिक का हम डिस्कशन करेंगे वो टॉपिक होगा हमारा एज और Partnership, क्योंकि इससे पहले की जो वीडियो बना था गाइस वो हमारा बना था किसका, रेशियो एंड प्रपोर्शन का, यानी अनुपात एवं समानुपात। एज और Partnership उसी का स्पेशल एप्लीकेशन है गाइस, उसी का इस्तेमाल करूंगा। आप में से जो बच्चे अगर वीडियो नहीं देखे किसका, रेशियो एंड प्रपोर्शन का, यानी अनुपात एवं समानुपात का, जाके पहले प्लेलिस्ट पे वीडियो देखिए, उसके बाद इस वीडियो को देखिए, क्योंकि यहाँ पर इन दोनों टॉपिक को सॉल्व करने का जो तरीका होगा उसमें ज़्यादातर चीज़ें हम रेशियो का ही इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, चलिए ताबड़तोड़ बैटिंग करते गए। आप तमाम बच्चे जल्दी से जो वीडियो शेयर नहीं किए फटाफट से वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्लियर है? और लाइक तो करके जरूर जाओगे आप, ठीक है। कमेंट भी करेंगे कि सर वीडियो कैसा लगा और आपको क्या चाहिए, ठीक है। अगर आपको कुछ और भी चीज़ें चाहिए बताते चलिएगा, मैं कंटेंट ऐड करता चलूंगा, ठीक। मुलाकात कर लिए, फटाफट शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। एज और पार्टनर से आसान सा टॉपिक है, अगर इससे क्वेश्चन आया मतलब ये फ्री का मार्क्स है, मैं फिर आपको बता रहा हूं। आज आप में से कोई बच्चा एज और Partnership का सवाल आज तक कोई गलत नहीं किया ना करोगे। इस तरीके से आपको समझा दूंगा टाइप वाइज कि कभी भी गलत नहीं हो सकता है, मेरी गारंटी है, ठीक है। चलो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बस फिर बोलते हैं वर्दी का ख्याल रखना, ठीक है। एज, सर एज के बारे में कुछ बताओगे क्या? हम बोले देखो थ्योरी के नाम का बहुत कम चीज है यहाँ पे, थ्योरेटिकल बातें यहाँ पे कम करेंगे हम लोग। क्यों? क्योंकि थ्योरी ज्यादा है ही नहीं। एज में बात याद रखिएगा कि अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन गाइज अगर दी जाएगी, समझिएगा एज के चैप्टर में अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन मिलेगी तो इंफॉर्मेशन याद रखिए थ्री स्टेज में होगा। सर वो कौन कौन स्टेज में होगा बताओगे क्या? हम बोले ध्यान सुनिए इधर, यहां समझिएगा, या तो वो बाई पास्ट में दिया जाएगा, या तो वो प्रेजेंट में दिया जाएगा, या तो वो गाइज फ्यूचर में दिया जाएगा। याद रखिएगा कोई भी इंफॉर्मेशन एज में अगर दिया जाएगा किसी का तो वो थ्री स्टेज में दिया जाएगा। सर पहचानने का तरीका हिंदी वाले पहचान जाओगे, ठीक है, इंग्लिश वाले है ना, ago ten years ago, five years ago, चार साल पहले, पांच साल पहले, आप समझ जाओगे सर ये तो पास्ट की बात कर रहा है। यहाँ तो सीधा बोल देगा sir present age of A and B और ए और बी का वर्तमान उम्र, ठीक है। सर ये फ्यूचर में कैसे पहचानेंगे? आफ्टर यानी पांच साल बाद, ठीक है। कई बार इसका लेटर इस्तेमाल किया जाता है सर, टेन इयर्स लेटर, हेंस भी वर्ड इस्तेमाल करता है इंग्लिश वालों के लिए। हिंदी वाले बच्चे बहुत खुश होते हैं क्योंकि उसको पता है चार साल बाद, पांच साल बाद, वो समझ जाता है सर फ्यूचर की बात कर रहा है। सर ये बता क्यों रही पहले बता दो। हम बोले आपको कोरिलेट करना सिखा रहा हूं। एज में कोरिलेट करना चीजों को बहुत जरूरी है कि सर पास्ट की चीजों को आप प्रेजेंट के साथ कैसे कोरिलेट करोगे, सर प्रेजेंट की चीजों को फ्यूचर के वाले के साथ कैसे कोरिलेट करोगे। कई बार आपको फ्यूचर की डेटा को उठा के पास्ट में ले जाना पड़ेगा, तब क्या करोगे आप, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सर कैसे करते हैं कोरिलेट बता दीजिएगा। हम बोले सुनो, एक ही बात एज में एक ही बात कि अगर गाइज आपको आगे आना होगा तो उम्र में जोड़ देना, अगर गाइज आपको पीछे जाना होगा तो घटा देना। अगर इसका मतलब फ्यूचर से अगर आपको पीछे जाना का प्रेजेंट में तो फ्यूचर की उम्र में घटा दोगे। सर क्या घटाऊंगा? अगर तीन साल पीछे जाना होगा तीन साल घटा दोगे, अगर पांच साल जाना होगा तो पांच साल घटा दोगे। बात समझा क्या सर? पास्ट में है, अगर हमको आगे आना होगा हम बोले जोड़ देंगे, अगर पांच साल आगे आओगे तो पांच साल जोड़ दो। समझ रहे हो मेरी बात? तो सर पीछे आने के लिए आपको घटाना पड़ेगा, आगे आने के लिए जोड़ना पड़ेगा। बात क्लियर हुआ क्या? इतना सर, इतनी सी कॉमन बात समझ में आया आपको कि हाँ सर समझ में आ गया। और बाकी जो बातें बोले उसको हम क्वेश्चन में इंप्लीमेंट करके भी दिखाऊंगा, ठीक है सर। ये बात क्लियर हुआ? हम बोले हाँ क्लियर हुआ। बस ये पहचान जाना इंग्लिश वाले बच्चों के लिए, ठीक है। इसके अलावा सर क्या बताने वाले हो? हम बोले ध्यान सुनिएगा क्या बताने वाले अभी आपको हम, ठीक है। इससे ज्यादा आपको कुछ जानने की जरूरत नहीं है, समझिए। अगर दो व्यक्ति है गाइस, समझिएगा, दो व्यक्ति में याद रखिएगा उम्र का जो डिफरेंस होता है गाइस वो कभी नहीं बदलता है। सर ये क्या बोल रहे हो, उम्र का डिफरेंस बदलता नहीं है? हम बोले नहीं बदलता है। क्यों? क्योंकि अगर आप एक सेकंड बढ़ रहे हो तो हम भी एक सेकंड बढ़ रहे हैं, आपकी मैडम एक सेकंड बढ़ रही है तो आप भी एक सेकंड बढ़ रहे हो, आपके मैडम और आपके बीच का डिफरेंस कहीं बदलेगी नहीं। जो शादी के समय रहेगा वही आपके, समझ रहे हो ना, दस साल बाद भी रहेगा। जैसे मैं एग्जाम्पल लूं क्या, 2010 में गाइस ये 10 साल का था, ये 15 साल का था। सर दोनों के बीच में उम्र का डिफरेंस कितना रहा? पांच साल। हम बोले 2015 की बात करूं क्या सर, ये हो जाएंगे 15 और ये हो जाएंगे 20। देखो अभी भी उम्र का डिफरेंस कितना चल रहा है, पांच, ठीक है। सर 2020 की बात कर लूं, हम बोले ये हो जाएगा 20, ये हो जाएगा 25, तो सर पांच साल ही डिफरेंस रहा। लेकिन एक चीज जो बदल रही है उस पर ध्यान दो। सर क्या बदल रही है बताओगे क्या? हम बोले रेशियो बदल रही है, एज का रेशियो बदल जाएगा। सर यहाँ रेशियो दो अनुपात तीन हो रहा है, देख लो सर यहाँ पर तीन अनुपात चार हो रहा है और यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्त, चार अनुपात पांच। मतलब सर बात समझ में आ गया हमको। हम बोले क्या उम्र का रेशियो बदल सकता है, उम्र की डिफरेंस नहीं बदलती है। इसलिए अगर कोई सवाल में आपको एज में डिफरेंस निकालने की बात करें, वहां पर किसी भी स्टेज पर जवाब देना गाइस, या पास्ट पे या प्रेजेंट पे या फ्यूचर पे, आंसर बदलने की जरूरत नहीं पड़ेगा आपको कभी, ठीक है। चलें शुरू करें, सीधा ताबड़तोड़ बैटिंग करते हैं टाइप वाइज गाइस, फिर हम लोग Partnership पढ़ेंगे तो आग लगा देंगे, ठीक है। चलिए उम्मीद करते हैं पहला सवाल गाइस आपके स्क्रीन पे आने वाला, स्क्रीन पे गाइस ये सवाल रहा, देखिएगा क्या है सवाल टाइप वन, किस तरह से हम इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। बोला एक है ना, प्रीति और प्रिया दो अलग अलग व्यक्ति है, हालांकि एक जोड़ देंगे तो प्रीति प्रिया हो जाएगा, लेकिन जोड़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। प्रीति और प्रिया का जो उम्र का जो रेशियो है वो कितना, तीन अनुपात कितना बोलो, लिख दिया है। वर्तमान आयु का उम्र कितना, तीन अनुपात चार। टाइप वन क्यों बोल दिए सर, टाइप टू क्या होगा, दोनों में क्या अंतर होगा, सब क्लियर कर दूंगा, ठीक है। आओ इधर, ये हो गई कितना, ये हो गई प्रीति, ये हो गई हम प्रिया, ठीक है, प्रीति प्रिया। चलिए सर वर्तमान में इसकी उम्र क्या हो जाएगी, तीन अनुपात बोलेगा कितना हो जाएगा, चार। समझ में आया क्या? हाँ सर। सर आगे बोला सर सोलह साल बाद जो इन दोनों का उम्र हो जाएगा वो कितना हो जाएगा सर, सोलह साल बाद इन दोनों के उम्र का अनुपात कितना हो जाएगा, सात अनुपात बोलो गाइज आठ हो जाएगा। अब समझिए सर ये दो अलग अलग स्टेज में क्या दिया, हम बोले रेशियो दिया है, और ये दोनों जब दो अलग अलग स्टेज का रेशियो तो यहाँ पे संभल जाना चाहिए, या तो ये टाइप वन का होगा या तो टाइप टू का होगा। सर पहचानूंगा कैसे ये तो बता दो। हम बोले ध्यान सुनना, अगर इन दोनों के बीच का डिफरेंस अगर इक्वल आ गया मतलब ये टाइप वन का हुआ, और अगर डिफरेंस नहीं आया तो टाइप टू का हुआ। सर ये बताइएगा, तीन साल का था सात हो गया, मतलब बोलो कितना साल बढ़ गया, चार, ऐसे दोनों का डिफरेंस यहाँ भी चार आ रहा है, मतलब देखो यहाँ पे इक्वल चार चार आ गया कि नहीं, हाँ मतलब ये टाइप वन में चला गया। इसका मतलब सर ये रेशियो के हिसाब से तो ये चार साल के बाद ये हो गया, क्योंकि ये तीन था ये सात हो गया, मतलब चार साल के बाद। सवाल बोला बेटा चार साल नहीं सोलह साल, हम बोले मेरा चार तुम्हारे सोलह के बराबर। तो गाइज हमारा चार साल का ही मान कितने बराबर होगा बताओगे कोई क्या, फटाफट से बता दो। सर यही तो सोलह साल के बराबर होगा, हम बोले बहुत बढ़िया। तो सर एक रेशियो का मान कितना होगा, हम बोले चार, चार साल हो जाएगा। और क्या एक रेशियो का मान, सवाल क्या पूछा था, हम बोले सवाल पूछा था दोनों के बीच का उम्र का डिफरेंस। ए डिफरेंस तो कहीं बता सकते हैं, इसका मतलब देखो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना, देखो तीन और चार, इसका डिफरेंस का एक रेशियो के बराबर, और एक रेशियो का मान कितना निकाले अभी चार साल, तो इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा आपका चार साल। देख लो कौन सा ऑप्शन है गाइज, ऑप्शन नंबर कौन सा गाइज, फटाफट से ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है क्या? यहां से निकालो, देख लो यहां पर भी निकाल लो, इससे देख लो एक का मान चार तो तीन का मान बारह साल और चार का मान सोलह, सोलह और बारह का डिफरेंस कितना होता है चार, तो इतना क्यों करेंगे, बात समझ आया क्या? अब आप बोलोगे सर ठीक है ये बात क्लियर है, स्क्रीनशॉट फटाफट से लीजिए। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। चलो सर ये टाइप टू है, हम बोले हाँ ये टाइप टू है, ठीक है, मजा आएगा सेशन में, पहले बने रहो, ठीक है। सर ये टाइप टू है, हम बोले हाँ। अब टाइप टू में क्या करेंगे, हम बोले यार देखो अभी वो बराबर रेशियो आएगा नहीं, लेकिन हमको बराबर करनी पड़ेगी यार, क्योंकि याद रखिए उम्र का डिफरेंस बराबर होना ही चाहिए। सर नहीं है तो तो करना पड़ेगा, वही तो सीखना पड़ेगा टाइप टू में, ठीक है, क्योंकि आप बढ़ रहे हो तो मैं कहा ना हम भी बढ़ रहे हैं, ठीक है। चलो सर क्या बोला समझिएगा, दस वर्ष पहले पिता और है ना उनके पुत्र यानी बाप और बेटे की जो उम्र का जो अनुपात है वो तीन गुना थी, तीन गुना थी। सर ये सवाल वही है क्या? इससे पहले सवाल में यह देखा था कि डायरेक्ट रेशियो लिख दिया था तीन अनुपात चार। अब आपको इस सवाल के माध्यम से मैं दो चीज सिखाऊंगा, ये टाइप टू और दूसरी कि रेशियो को ना दे करके हो सकता है कि उसको लैंग्वेज के फॉर्म में दे सकता है, तो क्या करोगे आप? हम बोले देख लेते हैं सर ये बाप और बेटा, ठीक है, यानी फादर और क्या सन, डन। सर इसकी उम्र का रेशियो हम बोले दिया हुआ है, समझ लो एक बार अच्छे से। सर बाप जो है सो बेटे से तीन गुना था, तीन गुना था मतलब अगर ये तीन होगा तो गाइज ये एक होगा। बात समझ में आया क्या? थोड़ा इधर साइड में लिख दूंगा क्योंकि इसको भी हमको बैलेंस भी करना पड़ेगा। रुक जाओ रुक जाओ, अरे एक बार मिट जाओ भाई, ठीक है। हम बोले हाँ ठीक है आओ इधर, ये हो जाएगा फादर, ये हो जाएगा हमारा सन, ये तीन गुना था थ्री इज टू क्या वन। ये दस साल पहले की बात कर रहा, मतलब पास्ट का डेटा ये तो समझ में आ गया। सर दस साल बाद, ए दस साल पहले दस साल बाद याद रखिएगा है ना। तो सर दस साल बाद क्या हो रहा है, पिता जो है सो उनके पुत्र की दो गुनी हो गई, मतलब इसके उम्र कितना हो जाएगा टू इज टू बोलो गाइज वन। देखे रेशियो दिया नहीं था, नहीं हम बोले सर को पहचानता हूं इनका डिफरेंस बराबर हो रहा है कि नहीं होगा तो टाइप टू होगा। सर तीन में से एक दो गया क्या एक, और यहां से जीरो आ गया, ये अलग अलग आ गया, मतलब क्या हो गया टाइप टू। सर क्या करूं ये टाइप वन में बनाने के लिए, हम बोले बता रहे हैं बता रहे हैं।
क्या करेंगे हम बोले ध्यान सुनना, बैलेंस करने तरीका। सर इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना चल रहा है सर? तीन और एक का डिफरेंस चल रहा है सर दो। हम बोले यहाँ पे देखो दो और एक का डिफरेंस कितना चल रहा है सर, यहाँ पे डिफरेंस चल रहा है वन। तो गाइस ऊपर में अगर डिफरेंस दो है तो नीचे भी डिफरेंस दो करना पड़ेगा जबरदस्ती, ठीक। तो सर ये एक को क्या करूं, हम बोले दो से गुना करके दो बना दो। तो सर क्या होगा, हम बोले फादर और सन का एक नया रेशियो आएगा। सर इस पर मत कुछ करना, वहां तो ठीक था तीन इस टू वन, यहाँ से दो से गुना करो, दो दूनी कितना होगा चार, और ये कितना हो जाएगा दो। अब गाइज मुझे बताओ कि इसका डिफरेंस बराबर आ गया कि नहीं? हाँ सर आ गया। और जैसे नया रेशियो निकाल लोगे तो पुराने वाले को भूल जाओ, ठीक, पुराने वाले जल्दी भूल जाओ। अब जो भी आंसर दोगे नई रेशियो के साथ देना, ठीक है। अब आओ सवाल में, सवाल में हमारे हिसाब से इसके बीच का उम्र का गैप कितना एक एक साल है, पहले तीन का था चार, मतलब एक साल की कहानी है। सवाल बोला एक साल की नहीं है बेटा, बीस साल का है। बोले कैसे बीस साल? अरे भैया दस साल पहले और दस साल बाद। मान लो एग्जाम्पल, एग्जाम्पल प्रैक्टिस, हम आज बीस साल के एग्जाम्पल, दस साल पहले हम कितने होंगे दस, और आज दस, दस साल बाद कितने हो जाएंगे तीस, तो तीस और दस का डिफरेंस कितना होता है बीस। याद देखिए कभी भी उम्र को घटाना हो तो परजेंट में घटाओगे, जोड़ना हो तो परजेंट में जोड़ोगे, समझ में आए। चलिए तो सर यहाँ से इस एक का मान कितने बराबर होगा, हम बोले इस एक का मान बाबू बीस साल के बराबर होगा। तो सर इसका मान सवाल बोला क्या बताओगे, बोला सर दोनों का प्रेजेंट में रेशियो बोलो। तब अभी आप में से ज्यादातर बच्चे गलत कर सकता है, क्यों सर, ना प्रेजेंट का रेशियो ये है ना ये है, ये पास्ट का रेशियो है नहीं दस साल पहले, ये फ्यूचर का है। तो दो तरीका, हम बोले क्या हो सकता है आज से दस साल पहले निकालो, एक का मान बीस तो तीन का मान कितना हो जाएगा बोलो साठ, और एक का मान कितना हो जाएगा बीस। इसका मतलब बात समझा, बाप आज से दस साल पहले साठ साल का था और बेटा बीस साल का था। सर हमको आज चाहिए, आज, हम बोले आज चाहिए, आज, चलो निकाल देते हैं। आपसे पूछना हो सर आज से दस साल पहले कोई साठ साल का होगा तो आज कितना होगा? अरे सर सत्तर। हम बोले गुड, यहाँ सत्तर। अच्छा इसका बेटा जो है ना आज से दस साल पहले बीस का था, आज कितना होगा सर? तो तीस का होगा। तो रेशियो पूछा था, ये जीरो जीरो को क्या करो टाटा बाय बाय कर दो और सात अनुपात तीन देख लो आंसर होगा। कहाँ पे है गाइस? ऑप्शन नंबर बी। बात क्लियर हुआ क्या? ये बैलेंस करने तरीका। तो आप में सभी भी बच्चा बोलो सर इसको एक्स मान के क्यों नहीं बना रहे हैं अभी, आप बना दीजिए तो एक्स मानोगे, हैं एक्स मानोगे। चलो लिखो इसको, जो तरीका बोलना जल्दी करने का, फिर भी तुम एक्स पे पड़े हो। चलो अगला सवाल गाइस आपकी स्क्रीन पे ये रहा, जब जरूरत पड़ेगा तो मान लेंगे, ठीक है। देखिए ये सवाल बिल्कुल सेम टाइप का है। दूसरा टाइप का सवाल मैं इसलिए एक बार और ला दिया हूं क्योंकि गाइस उसका वजह बता रहा हूं, क्योंकि ये टाइप का थोड़ा इंपॉर्टेंट है। आपके 90% चांस होता है गाइस एज में से टाइप टू के सवाल को ही वो क्या करेगा, उठा के पूछ देगा। सर क्या है देखिए, हमारे ratio of age of two person है ना सर, हिंदी में बोलिएगा दो व्यक्तियों की उम्र का अनुपात पांच अनुपात सात है, मतलब ये प्रेजेंट उम्र है। आगे क्या बोला, अट्ठारह साल पहले, ठीक है, एटीन ईयर्स पहले, इसका अनुपात कितना, आठ अनुपात आठ अनुपात तेरह था। याद रखिए पास्ट की एज अनुपात को पहले ही लिखना, ठीक है। तो सर ये तो ठीक है, आदमी मान लो ए और बी, हम बोले मान लेते हैं सर ये ए होगा ये बी, तो पास्ट वाला के एज को पहले लिखा जाता है रेशियो को। सर पहले कितना था ये आठ अनुपात कितना तेरह, सर ये प्रेजेंट में इसका कितना है बताओगे क्या? सर ये हो जाएगा हमारा पांच अनुपात कितना सात। हमने एक बात कहा था अगर इसका डिफरेंस अगर बराबर हुआ तो टाइप वन और बराबर नहीं हुआ तो टाइप टू। आओ चेक कर लेते हैं। सर इसके बीच का डिफरेंस तीन है और इसके बीच का डिफरेंस कितना है छः है। हम बोले मामला गड़बड़ चल रहा है, हम बोले मामला गड़बड़ चल रहा है, कुछ और करना पड़ेगा। हम बोले हटा दो इसको अभी। सर बराबर कैसे करोगे? हम बोले सुनो, इन दोनों के बीच का डिफरेंस बताओगे क्या सर? आठ और तेरह का डिफरेंस पाँच। हम बोले सुनो इस दोनों के बीच की डिफरेंस बताओगे क्या? दो। हम बोले अच्छा यहाँ पाँच यहाँ दो, तो मतलब सर दोनों का एलसीएम कितना होता है दस, मतलब दोनों गैप में क्या कर दस। सर दस करने के लिए क्या करना पड़ेगा बताओगे? हम बोले सुनो इस पाँच को दो से गुना कर दो और इस पाँच को के दो को पाँच से गुना कर दो, दोनों बीच में डिफरेंस क्या होगा दस। अब समझो नया रेशियो क्या होगा, अब समझो नया रेशियो क्या होगा। सीधा ये पाँच था ये दो था, तो यहाँ पे पाँच से गुना करके दस बना दिए, इसको दो से गुना कर दिए, दो से गुना होगा तो क्या होगा आठ दूनी सोलह, और ये क्या होगा बोलो छब्बीस हो जाएगा। पाँच से गुना करें कितना हो जाएगा बोलो पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा पैंतीस। अब रुक जाओ बाबू, अब देखो डिफरेंस कितना आ रहा है सर, अब यहाँ भी नाइन आ गया और यहाँ भी नाइन आ गया, आ गया तो पुराने रेशियो क्या करते हैं हम लोग भूल जाते हैं, ठीक है। चलो आइए मेरी बात सुनिए ध्यान से। अब हमारे हिसाब से सर ये नौ साल के बाद की कहानी है। सवाल बोला बेटा नौ साल की बात नहीं अठारह साल की बात है। हम बोले अच्छा तो मतलब मेरा नौ का मान आप कितना बता रहे हो अठारह साल। हम बोले हाँ ठीक है, नौ का मान अठारह साल, तो गाइस एक रेशियो का मान कितना आएगा दो साल, ठीक है सर। एक रेशियो का मान अगर दो साल आएगा, अब रुक जाओ, अब रुक जाओ, बोला उनकी वर्तमान उम्र ज्ञात करिए। वर्तमान उम्र का रेशियो कौन था बाबू? ये वाला, बाद वाला, बाद वाला। तो वर्तमान उम्र का मतलब 25 दूनी कितना होगा, एक का मान दो, 25 दूनी कितना हो जाएगा 50 साल, और ये कितना हो जाएगा बी, 35 दूनी कितना हो जाएगा 70। तो 50 और 70 कौन सा ऑप्शन है guys? Option number D. Clear है क्या? तो इस तरह से गाइज आप टाइप टू को अच्छे से क्या कर सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, फटाफट से आगे बढ़ेंगे और आग लगा देंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। टाइप थ्री की ओर मूव कर चुके हैं। एक उम्दा सा सवाल है, खूबसूरत सा सवाल है, आइए इसकी खूबसूरती को थोड़ा सा अच्छे से देखते हैं हम लोग, ठीक है। क्या है सवाल, आइए बात करते हैं sir. Sir A is two years older than B, Hindi में पढ़ता हूं, ए बी से अच्छा दो वर्ष बड़ा है और बी की उम्र सी से दो गुनी है, ठीक है, ठीक है। ए जो है सो बी से, यानी A is two years older than B और बी इज ट्वाइस क्या एज ओल्ड सी, और तीनों का उम्र का सम कितना दिया सत्ताईस। हम बोले तीनों का उम्र का सम कितना सत्ताईस। हम बोले सुन लो ध्यान से, यहाँ पे बहुत उम्दा सवाल है। हम बोले क्या उम्दा सवाल है? बोले भैया तीन आदमी है, कौन? ए बी और सी। सवाल क्या बोला सुन लो, बोला सर बी का उम्र सी से दो गुना है, अगर इसको एक्स मान लोगे इसको टू एक्स। सर एक्स क्यों माने? क्योंकि मैं कल कहा था रेशियो में, आप क्लास नहीं देखे, जाके रेशियो देख लीजिए, गलत कर जाओगे रेशियो के एप्लीकेशन में, कि अगर किसी रेशियो में कुछ जोड़ना हो घटाना हो तो उसको बिना रियल मान में चेंज किए हम उसको नहीं प्रोसीड करेंगे, ठीक। चलिए तो सर जल्दी से रेशियो जाके सवाल देख लो फटाफट से। तो सर ए दो साल बड़ा है, हम बोले हाँ, बी से, हम बोले हाँ, तो बी बी अगर टू एक्स है दो साल बड़ा है मतलब कितना हो जाएगा बोलो टू, तो वही बोला टू इयर्स ओल्डर देन। हम बोले सर तीनों का सम कितना है? हम बोले बता देते हैं, चलो देखो यहाँ पे बोला सर तीनों का सम, हम बोले तीनों का सम तो क्या होगा टू एक्स प्लस का टू और ये plus two x plus guys x और बराबर था कितना सत्ताईस। पेन नहीं चलाओगे, टू एक्स और टू एक्स और एक्स कितना होगा गाइस, फाइव एक्स। सर ये दो इधर क्या करें, उधर भेज दीजिए ना, सत्ताईस में से दो घट जाएगा कितना बचेगा बोलो, सत्ताईस में से दो घट जाएगा कितना बचेगा, पच्चीस। अब ये मत बोलना सर घटा के क्यों नहीं दिखा रहे हो Mithun Sir आप, अरे भैया बोल रहे हैं कि दो उधर घट जाएगा पच्चीस होगा, ठीक। अब पाँच से कटाओ सर, पांच बार में कट जाएगा, मतलब सर ये x का मान निकल गया पाँच। हम पूछे चाहिए किसका सर, हमको चाहिए b का मान, और b का मान हमारा टू एक्स है। बबुआ x का मान अगर पाँच है तो टू एक्स का मान कितना होगा तुम ही बता दो ना। तो सर दो गुने पाँच का मतलब होगा कितना बोलो, दस। तो सर दस कौन सा आंसर है देख लीजिए एक बार, ऑप्शन नंबर सी। बात क्लियर रहा कि नहीं? तो एक खूबसूरत अंदाज में इस तरह के सवालों को हम लोग डील कर चुके हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर आएगा, तब तक आप फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हालांकि Pdf में दे दूंगा, टेंशन आपको लेना नहीं है, लेकिन स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा सॉल्यूशन के साथ। एक और उम्दा सवाल टाइप फोर के कैटेगरी में इसको मैं रख दिया हूं, देखिए आप किस तरह सवाल क्या कर रहा है। बोला सर दो एक क्या है, अंशुमन और क्या है जगत है, दो बंदा है, इसका उम्र जो है सो क्या है बोलो, अट्ठारह साल है और पचास साल है। बहुत बढ़िया। और क्या बोला सर, आ, बड़ा अच्छा सवाल है। बोला इन हाउ मेनी ईयर्स है ना, कितने कितने वर्ष में जगत की आयु क्या होगा, अंशुमन के से दो गुनी हो जाएगी, कितने वर्ष बाद, इसका मतलब प्लस करूंगा, क्या करूंगा प्लस, ठीक। तो बोले कोई बात नहीं है, इन हाउ मेनी ईयर्स तो देख लेते भैया, पहले तो इतना बता दो कि ये हम यहाँ पर देख लो अंशुमन और है ना क्या लिखेंगे इसका जगत, क्या नाम है जगत, इसको जे से लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो सर इसका उम्र अभी है कितना, बोले बाबू सुनो इसका है अट्ठारह, इसका है पचास, देखते रहना तुम लोग बस कितने साल बाद। हम बोले एक चीज बताओ यार, बाद बोल रहा है यार तो एक चीज तुम बोलो, जितना साल अंशुमन बढ़ेगा उतना ही जगत बढ़ेगा भैया, सब बराबर तो बढ़ेगा है ना, अगर इंक्रीमेंट होगा तो। इसके लिए मान लो एक्स साल बाद, इसलिए एक्स दोनों में जोड़ोगे क्योंकि एक्स साल बढ़ेगा दोनों बढ़ेगा। बात क्लियर हुआ कि नहीं? और सवाल बोला है कितने साल बाद कौन जगत जो है सो डबल हो जाएगा। हम बोले जगत डबल हो जाएगा तो डबल हो जाएगा मतलब एक अनुपात कितना दो, देखो ना डबल है कि नहीं, ये एक है तो ये दो है, अपने मन से मान लेंगे। डबल का मतलब क्या हो जाएगा बोलो, ठीक है, डेट ऑफ अंशुमन, ठीक है, वह हिंदी में ही बोला है कि जगत की आयु अंशुमन से दोगुनी हो जाएगी। कुछ नहीं करना बाबू, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सवाल को निपटा दो, ठीक है। एज इतनी खूबसूरत टॉपिक है यार, गलत होने का कोई चांस है नहीं। दो से गुना कर दो सर, अठारह दूनी छत्तीस प्लस का कितना हो जाएगा दो एक्स बराबर ये हो जाएगा पचास प्लस गाइस कितना एक्स, सर ये एक्स इधर लाओ, टू एक्स में एक्स घटेगा कितना बचेगा एक्स, और बाबू छत्तीस घटाओ पचास में क्या बचेगा चौदह, तो एक्स का मान कितना निकल गया चौदह। सवाल पूछा क्या है कि सर कितने साल बाद, तो चौदह साल बाद, ऑप्शन नंबर गाइज सी। देख रहे हो एक लाइन का सवाल है, बस ये समझना पड़ेगा, बात खत्म। स्क्रीनशॉट जल्दी से फटाफट से ले सकते हो, ठीक है। अगला सवाल गाइज आपके स्क्रीन पे ये रहा टाइप फाइव। सर क्या सवाल है, हम बोले बहुत ही खूबसूरत सवाल है, ठीक है। क्या है देखते हैं, ठीक है। A man is twenty four years older than his son, ठीक है। हिंदी में देखो, एक अपने बाप अपने बेटे से चौबीस साल बड़ा है, ठीक। आइए, दो वर्ष में उसकी आयु उसके पुत्र की आयु की दोगुनी हो जाएगी, हो जाएगी, फ्यूचर मतलब जोड़ देंगे, ठीक है। चलिए, उसके पुत्र की वर्तमान आयु क्या होगा, तो बढ़िया है सुनो, ये बाप है, ये बेटा है, क्या बोला कि सर जो है सो बाप बेटे से 24 साल बड़ा है। तो हम बोले अगर बेटा अगर एक्स साल होगा तो बाप 24 साल बड़ा होगा, मतलब एक्स प्लस क्या हो जाएगा 24। देखिए ध्यान से, ये बाप है, ये बेटा है, कैसे इसको बनाते समझ आना। सर ये हो जाएगा एक्स प्लस ए, ये वर्तमान उम्र है भैया, वर्तमान उम्र है, प्रेजेंट उम्र है। हमने क्या बोले, ये दो साल बाद बोला तो ये दो साल जो जोड़ोगे हमेशा प्रेजेंट में जोड़ोगे, और घटाना होता तो भी प्रेजेंट में घटाते, समझो इस बात को यार। तो सर ये दो साल बाद बोल रहा है तो दो दो साल दोनों में जोड़ देना पड़ेगा अलग से। सर पहले बोलता घटा देते तो दो साल बाद क्या हो जाएगा सर, ये होगा कि जो है सो ये बाप जो है ना ये बेटे से डबल हो जाएगा। तो बाप ऊपर है तो इसको दो लिख दो, बेटा यहाँ पे है वन लिख दो। देखो डबल का मतलब क्या, टू इस टू वन। कुछ नहीं करना मेरे दोस्त, आप क्या करो कैलकुलेशन सीधा सीधा क्या कर लो, कर लो। कैसे सर, ये क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। हम बोले बहुत बढ़िया, तो ऊपर में होगा एक्स प्लस कितना बोलो छब्बीस, और ये हो जाएगा क्या दो एक्स प्लस कितना हो जाएगा चार। सर दो एक्स में एक्स जगह क्या बचेगा एक्स, और देखिएगा यहाँ पे सर इधर चार घटाओ ना हो जाएगा कितना बाईस। तो सवाल पूछा क्या था, एक्स की समान तो उसका बेटा को और बेटा का उम्र पूछा था। ऑप्शन नंबर कौन सा गए, ऑप्शन नंबर डी। फटाफट से क्लियर करिए, एक छोटा सवाल था बस इसको समझिएगा, दो साल हम क्यों जोड़े, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, और देखिए क्या सवाल, अरे आ जाओ भैया तुम जल्दी बुला रहे हैं तो। ये बड़ा उम्दा सवाल है, उम्दा इसलिए गाइस कि आप यहाँ पे गलती करते हो, आपको लैंग्वेज को समझ नहीं पाते आप, दिक्कत यही है, ठीक है। और हम वो दिक्कत सॉर्ट आउट करूंगा, कैसे बताऊं, चलो ध्यान सुनना। आप ज्यादातर बच्चे समझते हो डिफरेंस का मतलब क्या होता है। हाँ सर डिफरेंस का मतलब होता है बड़े में छोटे को घटा देना, ठीक। चलो सर क्या बोला, Subhash is as younger to Santosh as he is older to Ashok, ठीक है। बात समझ आया क्या? नहीं सर समझ नहीं आया। हम बोले हिंदी पढ़ लेते हैं। सर सुभाष संतोष से उतना ही छोटा है जितना वह अशोक से बड़ा है, मतलब पहले बार में सुभाष संतोष से छोटा है, ठीक है। इसका मतलब संतोष के उम्र में सुभाष की उम्र को घटाना पड़ेगा, और वो अशोक से वो उतना ही बड़ा है, मतलब कौन, वो सुभाष। बतवा समझ आया कि नहीं? हम बोले नहीं सर। चलिए सर देखिए यहाँ पे, हम बोले यहाँ पे देख लो, संतोष सुभाष से, ठीक है, एस से समझ आना सुभाष है, क्योंकि सुभाष संतोष उतना ही छोटा है जितना वह बड़ा है किससे, अशोक से। मतलब अब सुभाष बड़ा है और अशोक छोटा है, तो अशोक का उम्र यहाँ पे आपको घटाना पड़ेगा। शॉर्ट में लिख रहा हूँ, पूरा भाषा कहानी क्या रामायण लिख रहे हैं क्या, है ना। तो अब क्या करें, बोले अशोक इधर आके जुड़ जाएगा, ये सुभाष उधर जाके क्या होगा बोलो, जुड़ जाएगा। तो अशोक इधर लाओ, तो सर ये हो जाएगा संतोष प्लस अशोक, और अगर ये उधर जाके जुड़ेगा तो दो गुने क्या हो जाएगा बोलो, ये क्या हो जाएगा, सुभाष हो जाएगा। बढ़िया, ये सुभाष हो जाएगा, ठीक है। आइए कुछ नहीं करना बाबू। संतोष और अशोक, यहाँ पे सवाल क्या बोला कि संतोष और अशोक का उम्र का तो सम दिया हुआ अड़तालीस, हम बोले चिपकाओ यहाँ पे अड़तालीस, सर ये अड़तालीस हम चिपका दिए, और ये हो जाएगा दो गुने उम्र अब किसका, सुभाष का, ठीक है भैया, सुभाष का, ठीक है। सर ये दो से कराइए चौबीस बार में, इसका मतलब सर सुभाष का उम्र निकल गया। हम बोले हाँ निकल गया, बताओ क्या निकला सर, चौबीस साल निकल गया। और आप देख सकते हैं गाइस ये आंसर कितना आसानी से आपको दे दिए। बस आपको यहाँ पर ऑप्शन नंबर कौन सा टिक करना था, डी। आपको ये समझना चाहिए कि सर डिफरेंस का मतलब होता है बड़े में से छोटे को घटा देना, ठीक। चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, उम्मीद करते हैं आप छाप लिए होंगे इसको। तब तक के लिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है, आइए देखते हैं इसकी खूबसूरती क्या है। इस तरह के सवालों में पता नहीं आप कितने कंफ्यूज हो जाते हैं, पता नहीं रेशियो का इस्तेमाल करने से आप डरते हैं, लेकिन आज के बाद डर नहीं लगेगी। बोला सर राजा की शादी आठ साल पहले हुई थी, शादी मतलब बर्बादी, ठीक, यानी इसकी बर्बादी कब हुई थी? आठ साल पहले, ठीक है। उसकी वर्तमान आयु विवाह के समय की आयु का छह बटे पांच गुना है। यही बात अगर समझ गए तो आप क्या हो गए? आबाद हो गए, नहीं तो बर्बाद हो जाएंगे, ठीक है। चलो सर ये छह बटे पांच का क्या मतलब होता है, वो भी किसका? शादी के समय का। हम बोले इसका ये मतलब होता है कि सर छः का मतलब ऊपर वाला हमेशा प्रेजेंट को दिखा रहा है, पांच समय शादी के टाइम का दिखा रहा है। मतलब अभी अगर समझो, अभी अगर ये छः साल का है, मतलब जब शादी के समय कितना रहा होगा? पाँच, स्वाभाविक है शादी पहले रहा होगा, ठीक है, उल्टा तो चलेगा नहीं। छः बटे पाँच गुना वही है कि अगर अभी ये छः का होगा तो शादी के समय कितने का होगा? पाँच का होगा। तब मैं आपसे सवाल करूं या क्या? हाँ सर कर लो। हम बोले बताओ इधर, हमारे हिसाब से इसकी शादी कितने साल पहले हुई थी? सर हमारे हिसाब से रेशियो के हिसाब से शादी इसकी एक साल पहले हुई थी। कितना बाबू? एक साल पहले। सवाल बोला नहीं आठ साल पहले, ठीक है। तो सर उसकी बर्बादी कब हुई थी? आठ साल पहले, तो ठीक है, तो एक का मान कितना? आठ। इसका मतलब सर वो शादी के समय कितना करा होगा बोलो? एक का मान आठ, तो पाँच का मतलब कितना? आठ पंचे चालीस। तो ये जो ये जो राजा है ना, शादी के समय चालीस का रहा होगा। आइए सवाल क्या बोला? बोला कि देखिए शादी के समय उसकी बहन दस साल छोटी थी। किससे? सुभाष से। वही शादी के समय इसकी बहन दस साल छोटी थी। इसका मतलब एक मिनट बताओ, तो ये जब शादी के समय अगर चालीस के थे, बहन दस साल छोटी कर देंगे, मतलब इसकी सिस्टर की उस समय उम्र कितनी रही होगी? तीस साल रही होगी। कब? जब इसकी शादी हुई थी। तो सवाल क्या बोला? तो क्या बोला कि the present age of sister. तो प्रेजेंट एज ऑफ सिस्टर तो तुमको पता नहीं चल गया कि सिस्टर देखो शादी आठ साल पहले हुई थी ना, तो आठ साल हो गया शादी हुए, तो अब बहन भी आठ साल बढ़ गई होगी, तो बहन की कितना हो गई बोलो? अड़तीस साल। बताओ शादी के समय इसकी बहन तीस की थी, आठ साल हो गया शादी हुए, मतलब बहन की उम्र कितनी होगी? अड़तीस। कौन सा ऑप्शन है भैया? ऑप्शन नंबर बी, टिक करो, आगे निकलो। बात क्लियर है? शादी कहानी समझ में आ गया क्या? नहीं, चलो उम्मीद करता आगे बढ़ गया। ये एक्स वाई जेड कुछ मत मानना, फिर समझ में आ गया? हाँ सर आ गया। चलो अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे गाइज ये रहा, ताबड़तोड़ अगला सवाल ये रहा। सर क्या करेंगे? ऐसे गाइज सवाल कई बार आ जाते हैं जो आपको परेशान कर देता है, आप व्यवस्थ हो जाते हैं उसको छोड़ करके आने का। लेकिन गाइज कुछ सवाल आपके लिए ऐसा दिया जाता है, इसका ऑप्शन का इस्तेमाल करना चाहिए आपको। क्यों? भाई बहुत सारे सवाल ऐसे होते हैं जो ऑप्शन से आपको जल्दी बना दोगे, रादर देन उसको डिटेल करेंगे। डिटेल हम चार मिनट क्यों देंगे भैया? सवाल क्या बोला? बोला सर प्रोडक्ट ऑफ है ना, एज ऑफ प्रशांत है ना, प्रशांत और नीलिमा की जो है ना आयु का जो गुणनफल है 240 है। ए, प्रशांत को पी दे दो, नीलिमा का क्या दे दो? एन दे दो। सर दोनों का उम्र का जो है सो प्रोडक्ट कितना हो जाएगा? 240। ए 240 बात बना, हम बोले हाँ सर बात बन गया, गुड। आइए बात करते हैं। बोला sir if the twice the age of Neelam, क्या Neelima is four years more than the age of Prashant. Sir Hindi में बता दीजिए, नीलिमा की आयु का दोगुना प्रशांत की आयु से चार साल अधिक है। हम बोले अधिक किसका भैया? नीलिमा।
कितना, दो गुना का, तो जो अधिक है उसमें से कम करना पड़ता है। बात समझ आया था तुम लोग को नहीं? हाँ सर, चार साल कम कर दिया जाएगा। मतलब सीधा सीधा बोले, नीलिमा की आयु प्रशांत की आयु से चार साल अधिक होने का मतलब है कि नीलिमा की आयु को दो गुना करके अगर प्रशांत की आयु को घटाएंगे तो चार साल आना चाहिए, बतवा खत्म। हम बोले दूसरा इक्वेशन ये बनेगा कि नीलिमा की आयु का दो गुना में से अगर प्रशांत की आयु चार से घटा दोगे ये चार साल आना चाहिए, क्योंकि नीलिमा इससे चार साल बड़ी है, तो बड़ी है तो भैया हमारा उम्र उसमें घटेगा तो चार साल आना चाहिए। हम बोले हाँ। अब क्या इसको सॉल्व करेंगे, आप ज़्यादातर बच्चे इसको सॉल्व करेंगे और पेपर में रो के आ जाएंगे आप लोग, ठीक है। हम बोले ना हम नहीं करेंगे, हम बोले ऑप्शन को रखो ना, ऑप्शन को रखो, पहला ऑप्शन रख देंगे जो दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, बतवा खत्म। सर अगर मान लीजिए किसका है, नीलिमा का ही पूछा है तो नीलिमा एन है, मान लो चौबीस साल होगी तो चौबीस को रख देंगे, मतलब प्रशांत कितना दस हो जाएगा। तो यहाँ पे देख लो, तो भाई ऑप्शन कहाँ सेट करेगा, अगर ये दस होगा, देखो चौबीस से कराओगे दस, प्रशांत दस, तो देख लो चौबीस दिन अड़तालीस में दस जगह, तो यहाँ पे तो भैया कुछ और ही बच रहा, चार आना चाहिए, तो भैया तो कुछ अड़तीस आ गया, बोलो मतलब ये ऑप्शन हमारा खत्म हो गया। सर नीलिमा पंद्रह की होगी मान लो, तो पंद्रह की होगी तो ये क्या होगा, पी सोलह का हो जाएगा, पंद्रह से कराओगे सोलह, तो सर देखो पंद्रह दूनी तीस, तीस में से सोलह जाएगा तो कितना बचेगा चौदह, तो यहाँ तो सर चार है, मतलब ये भी ऑप्शन ने दम तोड़ दिया। सर बारह रख के देखूं, हम बोले हाँ, अगर इसको बारह रख देंगे तो प्रशांत की उम्र कितना आ जाएगा बताऊं, प्रशांत की उम्र आ जाएगा कितना बीस, बारह दूनी चौबीस, तो ये हो जाएगा कितना बीस। और रख के देखो, हम बोले ठीक है, क्योंकि इसको बारह रखेंगे तो, तो देखो बारह दूनी चौबीस, देखो यहाँ पे दो गुने बारह चौबीस में से बीस जाएगा तो बराबर चार आ गया, ऑप्शन सेटिस्फाई कर गया, और ऑप्शन नंबर सी को हम लोग क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे, रिजेक्ट नहीं एक्सेप्ट, ठीक है। जल्दी से छाप लो, छाप लिए। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। सर ये भी सवाल है इसका, हम बोले हाँ बहुत खूबसूरत सवाल है, एकदम बहुत खूबसूरत, ठीक है। सर बात करें, हमारे फटाफट से शुरू करते हैं गाइज। चलो सर क्या है ये सवाल में ना आप जानबूझकर गलती करते हो, पता है एज समय आ रहा है कि नहीं, एज में कोई दम नहीं है, पता है। एज आपके प्रीलिम्स में इसी लेवल का आएगा, मेंस में आपको जो लेवल आएगा तो मैं तो हूं ना गाइज, मेंस का इस लेवल तक सवाल कराऊंगा आपको हैंग करा दूंगा, याद रखना, दिमाग हैंग कर जाएगा, लेकिन कोई बात नहीं है, ठीक है। आपको क्या करेंगे, सॉफ्टवेयर डलवा के अपडेट कराएंगे मेंस के कोर्स में, ठीक है। चलो सर फाइव ईयर्स एगो, सर पांच साल पहले बाप और बेटे का उम्र का सम कितना था सर, सत्तर साल। देख लो, ए पांच साल पहले, प्रेजेंट नहीं बोल रहा है तो अपने मन से मत मान लेना, पांच साल पहले। आगे बोला प्रेजेंट एज, वर्तमान में जो है दोनों का उम्र का रेशियो दिया कितना, फोर इस टू फाइव। हम बोले फोर इस टू वन, गुड। तो बोला सर बताइए ना प्रेजेंट में जो है सो बाप कितने के थे। हम बोले रुको इधर आओ, पहले तो बात मुझे बताओ, ये रहा का, ये बाप रहा और ये रहा बेटा, इन दोनों का उम्र का सम था कितना सर, पांच साल पहले सर सत्तर साल का था। हम बोले प्रेजेंट में यानी पांच साल बाद सर इसकी उम्र का सम कितना हो जाएगा, देखो पांच साल बाद पचपन साल दोनों जोड़ देना बाबा, समझ में आया कि नहीं सर, ये हो जाएगा चार अनुपात, ये हो जाएगा एक। अच्छा एक बताओ, आप में ज्यादातर बच्चे गलती क्या करोगे पता है सर, उम्र की सम को उम्र के सम के बराबर करोगे, और इसका मतलब सर ये चार और ये कितना होता है पांच, और पांच को किसके बराबर कर दोगे आप, सत्तर के बराबर कर दोगे, और एक का मान चौदह निकाल करके चौदह चौका छप्पन मार के गलत कर दोगे।
सर क्यों? हम बोले बताते हैं ना। अरे भैया उम्र का सम अगर करोगे तो प्रेजेंट में लाकर प्रेजेंट वाला के बराबर करो ना यार, तो पास्ट वाला को प्रेजेंट में क्यों कर रहे हो? क्यों? क्योंकि आ, अगर हम आज जितना साल है पांच साल पहले क्या उतना ही क्या होंगे क्या? नहीं सर उम्र तो बदलती है। तो हम बोले उम्र बदलती है तो क्या सम नहीं बदलेगी क्या बताओ? तो सर क्या करोगे, तो बाप भी पांच साल बढ़ जाएगा, बेटा भी पांच साल बढ़ जाएगा, मतलब पांच और पांच दस साल इसमें जोड़ दोगे तो सर चार और एक कितना हो जाएगा पांच, और पांच का बराबर कितने बराबर होगा बताओ? पांच के बराबर कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा बोलो? अस्सी साल, ठीक है। तो एक का मान कितना हो जाएगा बोलो भैया, एक का मान कितना हो जाएगा सोलह। तो एक का मान गाइस अगर सोलह साल हुआ, एक का मान अगर सोलह साल हुआ तो बाप कितने का प्रेजेंट में चार रेशियो के बराबर, तो सोलह चौका कितना हो गया बोलो सर, चार गुने सोलह का मतलब चौंसठ होता है। कोई ऑप्शन में है कि नहीं एक बार आप देख सकते हैं सर, है ना सर ऑप्शन में? हम बोले कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए। बात क्लियर हुआ क्या? तो एज को हम जिस तरीके से आपको प्रीलिम्स के लिए पढ़ाए उम्मीद करते हैं कि आपने काफी इंजॉय किया होगा। आइए अगला सवाल की ओर मूव करेंगे। ये रहा आपका सवाल और देखते हैं गाइस, है ना, उम्मीद करते हैं आखिरी सवाल हो हमारे स्लाइड का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ो। गुड सर क्या बोला है? बोले सुमित और प्रकाश की वर्तमान आयु के बीच का अंतर कितना, दो अनुपात तीन। बहुत ही उम्दा सवाल है, बहुत खूबसूरत सवाल है। हम बोले यार देखो सुमित और प्रकाश के उम्र का जो है सो बीच का जो अनुपात दिया है, हम बोले ये हमारा सुमित हो गया, ये हमारा प्रकाश हो गया, दोनों के बीच का जो रेशियो है गाइज वो दो अनुपात कितना तीन है। बोला जहां सुमित प्रकाश से छह साल छोटा है। बोले रुको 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 रुको, हमारे हिसाब से प्रकाश सुमित से एक साल छोटा है, देखो ना ये दो है तो ये तीन है, तो हमारे हिसाब से एक साल छोटा है। सवाल बोला नहीं सर एक साल नहीं है छह साल है। हम बोले हमारा ये एक का मान गाइस कितने बराबर होगा बोलो, छह साल के बराबर होगा। इसका मतलब एक का मान छह, तो इसका मतलब ये दो का मान कितना हो जाएगा बारह, मतलब सुमित अभी बारह साल का होगा और ये प्रकाश कितना होगा बोलो छह या अठारह साल का। सर ये नहीं बोला है, बोला सर बताइए आज से रेशियो क्या होगा छह साल बाद, हेंस का मतलब बाद, आज से छह साल बाद इन दोनों का रेशियो। हम बोले प्रेजेंट तो उम्र पता चलिए गया, हम बोले हाँ सर पता चल गया, हम बोले बता दो लो, तो छह साल बाद तो बताओ ना तुम ही लोग यार। देखो यहाँ पे, देखो यहाँ यहाँ निकाल दूं क्या, यहाँ निकाल दूं, हम बोले हाँ। देखो यहाँ पे सुमित और प्रकाश सर छह साल बाद, अभी अब कितना है बोलो बारह, छह साल बाद अगर करोगे तो कितना हो जाएगा बोलो, ये अठारह हो जाएगा कि नहीं? हम बोले हाँ सर। यहाँ भी छह साल जोड़ देना कितना हो जाएगा चौबीस, और अठारह और चौबीस का अनुपात निकालने रोते हो क्यों बताओ, छह से करा दो तीन बार में और ये करा दो चार बार में, तो तीन अनुपात चार कहाँ ऑप्शन है गाइस, तीन अनुपात चार, तीन अनुपात चार, ऑप्शन नंबर ए। बात क्लियर हुआ क्या? तो गाइज बात का मतलब जोड़ना, ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। डन। आइए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे आएगा, तब तो उम्मीद करते हैं एज का कॉन्सेप्ट हमने क्या किया प्रीलिम्स के लिए पूरी तरह से क्लियर कर चुके हैं। आप जाइए प्रीलिम्स में बैठिए, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, प्रैक्टिस करते रहिए आप, ठीक है। आइए आगे हम लोग बात करते हैं Partnership, एक खूबसूरत सा टॉपिक है गाइज। हाँ सवाल में आपके सीजी में पूछने जाए पूछे जाने का रेशियो बहुत कम है, ठीक है, लेकिन इतने धांसू तरीके से पढ़ा दूंगा कि एज में आज के बाद ये Partnership और एज में कभी दिक्कतें नहीं जाएगी, ठीक है। ये सबसे उम्दा और आसान सा टॉपिक है। इस टॉपिक में गाइज याद रखिएगा कि आपको ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं करना, एक बात बोलूंगा और ये टॉपिक खत्म। क्या सर Partnership का मतलब क्या होता है सर? हिंदी में होता है साझेदारी। क्या होता है गाइस? साझेदारी, ठीक है, साझेदारी। कई बार इसको साझा ही बोल देता है, मतलब वही है साझेदारी, ठीक है। सर ये पार्टनर जो है ना, पार्टनर का नाम सुने सर हम लोग, हम लोग कौन सा पार्टनर सुना है तुम, बिजनेस पार्टनर या लाइफ पार्टनर बताओ?
सर दोनों का नाम सुना, हम बोले देखो दोनों सेम ही काम, सेम ही थ्योरी पे काम करते हैं, लाइफ पार्टनर हो या बिजनेस पार्टनर हो, दोनों एक ही पे काम करती है, ठीक है। क्या कि कितना तुम उसके पीछे पैसे खर्च कर रहे हो, कितना शॉपिंग करा रहे हो इसका मतलब, और कितने समय दे रहे हो, ठीक है। अगर इन दोनों में से कोई भी अगर एक कम कर दिए तो ब्रेकअप होना तुम्हारा तय है, ठीक है। तो लाइफ पार्टनर और बिजनेस पार्टनर भी सेम पाथ पे काम करती है। अगर तुम बिजनेस में पैसे इन्वेस्ट नहीं करोगे, है ना, तुम्हें प्रॉफिट नहीं मिलेगी। अगर ज़्यादा समय तक नहीं करोगे तो प्रॉफिट भी तुम्हें ज़्यादा नहीं मिलेगा। बात क्लियर समझ में आ गया क्या? लाइफ पार्टनर बिजनेस पार्टनर कहानी समझ में आ गया, ठीक है। शॉपिंग कराओ और टाइम दो, ठीक है, ठीक है। आइए बात करते हैं। इसका मतलब सर समझिएगा, सर इसका कहानी थोड़ा बताओगे? हम बोले सुनो आराम से, किसी बिजनेस में मान लो एग्जाम्पल कि हम चलो हम हैं, मान लो हम चलो Mithun Sir मान लो एक बिजनेस शुरू कर रहा है बिलासपुर में, हम पांच हजार के साथ एक बिजनेस शुरू किया, समझो मेरी बात। हमारा एक दोस्त आया, मान लो इमरोज आ गया मेरा एक दोस्त, ठीक है, आ गया मान लो, ये बोलता भैया हमारे पास आठ हजार रुपया है, चलो नहीं बिजनेस हमको भी रख लो ना अपने पास। हम बोले ठीक है चलो। ये बोला आप देखो हम जब तक थे तब तक तो कोई पार्टनर की बात थी नहीं था, हमारा जब तक दोस्त इमरोज आ गया था एक पार्टनर की बात हो गई। तो याद रखिए क्या, किसी एक बिजनेस को दो या दो से अधिक मिल, लोग मिलकर के चलाना और एक पार्टिकुलर टाइम के बाद बिजनेस से होने वाली प्रॉफिट को आपस में बांट लेना ही क्या कहलाती है, Partnership यानी साझेदारी। सर ये पार्टिकुलर टाइम क्या हो गया? हम बोले हो सकता है कभी एक साल के बाद हम लोग डिसाइड करें बांटेंगे प्रॉफिट, कभी ये दो साल बाद, कभी ये तीन साल बाद, तो डिपेंड करता है कितना क्वेश्चन बोलेगा। बात समझा कि नहीं? हाँ सर ठीक है। तो याद रखिएगा, तो ये जो होती है ना समझिएगा, तो सर इसका मतलब आपको एक ही बात है सर, प्रॉफिट को बांटना। हम बोले हाँ। तो याद रखिए प्रॉफिट को बांटना है तो क्या चाहिए आपको सर? बांटने के लिए तो आपने कल रेशियो पढ़ा के रखा है मुझे, सर रेशियो चाहिए। हम बोले अगर प्रॉफिट को बांटोगे तो क्या चाहिए सर? प्रॉफिट की रेशियो चाहिए। हम बोले प्रॉफिट का रेशियो निकालोगे कैसे? तो सर पहले बताइए प्रॉफिट हमको किस किस बात पर निर्भर करता है। हम बोले सुनो ध्यान से सुन लो, ध्यान सुन लो आप यहाँ पे बाबू सुनो सर, आपका प्रॉफिट जो है ना, आपका प्रॉफिट बिजनेस में क्या दो बात पर निर्भर करता है सर, एक इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट मतलब गाइज निवेश, और इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम, ये दोनों बात पर निर्भर करता है गाइज। याद रखिएगा कभी भी अगर आपको प्रॉफिट यानी लाभ का अनुपात चाहिए तो निवेश गुने समय। क्लियर है क्या? तो इन्वेस्ट कितना किए और कितना समय तक किए, इन्हीं दोनों की प्रोडक्ट डिपेंड करेगा आपकी प्रॉफिट को। बात क्लियर है क्या? तो बस इस चैप्टर को खत्म करूंगा। एक बात पूरी तरह से याद रखिए, आपको एक ही बात खोजना बिजनेस में क्या कि हमारा इन्वेस्टमेंट कितना और टाइम कितना है। हाँ, कई बार सवाल में इन्वेस्टमेंट नहीं देगा, कई बार आपको टाइम नहीं देगा, उसके साथ कैसे डील करेंगे वो मैं आप पे छोड़ दो, हम अभी तो आपको बता रहे हैं एक एक सवाल लेकर के, ठीक है। एक बात इसके अलावा गाइस समझिएगा, बिजनेस में आपको दो तरह के पार्टनर मिलने वाले हैं। सर दो तरह के कौन कौन पार्टनर? हम बोलेंगे एक वर्किंग पार्टनर और एक स्लीपिंग पार्टनर। अरे सर ये क्या होता है? हम बोले सुनो, हम और हमारा दोस्त इमरोज मान लो एक बिजनेस में हम लोग गए, हम उसको बोले भैया देख हम बिजनेस में पैसा लगा सकता हूँ, हम टाइम नहीं दे पाऊंगा क्योंकि मेरा काम है पढ़ाना। हमारा दोस्त बोला कि बेटा ठीक है कोई बात नहीं, मैं पैसा भी लगा देता हूँ और बिजनेस की देखभाल भी कर देता हूँ। तो ऐसे दोस्त जो बिजनेस में पैसा भी लगा रहा है और उसका देखभाल भी कर रहा है, उसको बोलते हैं वर्किंग पार्टनर, वर्क कर रहा है। और हमारे ऐसा दोस्त जो पैसा लगा के सो गया, अब कब जाएंगे हम, प्रॉफिट जब बटेगा तो प्रॉफिट लेने जाएंगे। तो हमारे ऐसे दोस्त को बोलते हैं क्या, वर्किंग नहीं स्लीपिंग पार्टनर। बात समझा क्या? तो बच्चा सुनो एक चीज बता, आज के टाइम में कोई इतना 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 शरीफ दोस्त तो है नहीं है, बताओ कि तेरा फ्री में बिजनेस संभाल देगा। तो जो वर्किंग पार्टनर होगा फ्री में काम नहीं करेगा, वो आपको हमेशा एक क्वेश्चन में क्या करेगा, कंडीशन देगा। क्या देगा बताऊं, कि टोटल बिजनेस में जितना प्रॉफिट हुआ उसका पाँच परसेंट बोलेगा, कभी दस परसेंट बोलेगा, वो हमको दे दो। बोले क्यों? बिजनेस को मैनेज करने के लिए। तो वो जितना मांगेगा उतना दे देना, और जो बचेगा उसको आप लोग क्या कर देना, प्रॉफिट के रेशियो में क्या कर देना, क्या कर देना, बांट देना। अगर सवाल बोले नहीं सर हमको इन्वेस्टमेंट के रेशियो में बांट देना, तो उसमें बांट देना, जो सवाल बोले, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, ज्यादा बात नहीं करेंगे, कुछ बात करने के लिए है नहीं ज्यादा, ठीक है। चलिए सर बांटने के लिए क्या करते हैं सर, टाइप वन सवाल आपके स्क्रीन पे गए जा चुका है। ए बी तथा सी जो है सो संयुक्त रूप से एक व्यवसाय की प्रारंभ किया, मतलब बिजनेस की शुरुआत की, ठीक है। आइए सर, ए ने बी से तीन गुना पूंजी का निवेश किया है। चलिए सर यहां पे देखिएगा, ए ने बी से कौन कितना इन्वेस्टमेंट किया सर, ए ने बी से तीन गुना इन्वेस्ट किया, मतलब थ्री इस टू बाय गाइज वन, ये तीन रुपया लगाया तो ये एक रुपया लगाया, बात समझा क्या। और आगे लिखा सर बी ने इन्वेस्ट किया two third of C, two third of C का मतलब है अगर ये दो रुपया लगाया होगा तो ये तीन रुपया। सर ये तो बराबर करना पड़ेगा। हम बोले हाँ कैसे, देखो यहाँ पर बी का मान एक है, यहाँ पे दो है, सर बी का मान दोनों जगह बराबर कर लो। हम बोले बराबर कर देते ना, क्या टेंशन लेते हो सर, इस एक वाले को ही दो बना देना। हम बोले दो से गुना कर दो ऊपर वाले को, तो दो से कितना हो जाएगा छः अनुपात दो अनुपात कितना हो जाएगा तीन। हम बोले ये क्या है, हम बोले भैया तीनों का इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट का रेशियो आ गया। हम बोले ठीक है। आगे सवाल बोला sir at the end of the year, sir साल के अंत में टोटल प्रॉफिट बिजनेस से कितना हुआ बताएं सर, छह सौ साठ रुपया हुआ, तो उसमें बी का शेयर क्या होगा। तब आप बोलोगे सर यहाँ पर टाइम की तो अपने कोई चर्चा ही नहीं किया। हम बोले एक चीज बताओ मुझे, तीन दोस्त अगर एक साथ बिजनेस में आता है और अंतिम तक तीनों बना रहे, कोई बीच में छोड़कर नहीं जाए, मतलब बराबर बराबर समय के लिए अगर आए, तो यार एक चीज बताओ, तो यहाँ पर दोनों तीनों का बारह से बारह से गुना करके क्या फर्क पड़ेगा भैया, वो तो कटने वाला है यार, तो रेशियो पर क्या फर्क पड़ेगा। इसलिए याद रखिएगा इसका इन्वेस्टमेंट ही क्या बन जाएगा यहाँ पे प्रॉफिट का रेशियो, क्योंकि टाइम से गुना भी करके तुम क्या कर लोगे बताओ, क्योंकि बराबर बराबर समय तीनों एक साथ शुरू किया, अंतिम तक तीनों बना रहा, तो उसमें टाइम का कोई महत्व नहीं होता है। याद रखिएगा उसमें उस केस में आपका इन्वेस्टमेंट को ही प्रॉफिट का रेशियो मान लिया जाता है। हम बोले ठीक है, इसको छह रुपया मिला, इसको दो रुपया, आठ रुपया, इसको तीन रुपया। हम बोले तीनों का जो टोटल प्रॉफिट हुआ ग्यारह रुपया हुआ है हमारे हिसाब से। देखो ना भैया, इसको छह, इसको दो, इसको तीन, ग्यारह। सवाल बोला बेटा ग्यारह रुपया नहीं हुआ। हम बोले कितना हुआ, छह सौ साठ। हम बोले हमारे ग्यारह का मान तुम्हारे कितने बराबर होगा बताओ सर, छह सौ साठ के बराबर होगा। हम बोले बाबू सुनो, ग्यारह से कटा दो सर, एक का मान कितना होगा ग्यारह छह छियासठ, सर एक का मान कितना होगा साठ। सवाल बोला सर बी का कितना शेयर होगा, हम बोले बी का शेयर का मतलब दो रेशियो के बराबर, तो सर दो गुने कितना होगा साठ, मतलब एक सौ बीस। तो छह सौ साठ में सर जो है सो बी का कितना हुआ प्रो शेयर एक सौ बीस। कौन सा ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी। बात क्लियर हुआ क्या? एकदम सिंपलेस्ट भाषा में समझाने का प्रयास करूंगा आप सबों को। स्क्रीनशॉट लीजिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे गाइज ये रहा।
ठीक है, एक और उम्दा खूबसूरत सवाल आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, चलिए डील करते हैं। बोला सर तीन साझेदारों का एक व्यापार में लाभ का अनुपात दिया हुआ, सीधा सीधा ए लाभ का अनुपात दिया हुआ है कितना, पांच अनुपात सात अनुपात आठ। ठीक है, आगे लिखा है इनका धन क्रमशः चौदह महीने, आठ महीने तथा कितने बोलो सात महीने के लिए निवेश रहा, तो इनकी पूंजियों का अनुपात क्या होगा, मतलब इसके कैपिटल का मतलब क्या होगा, उसका इन्वेस्टमेंट क्या होगा। बड़ा उम्दा सवाल है। ठीक है, बात तो करना पड़ेगा रुक करके। सर बात करना पड़ेगा, हम बोले हाँ बात करना पड़ेगा, तो कुछ नहीं करना है। सुनो एक बात बताऊं, हम बोले क्या सर बताओ तो। हम बोले प्रॉफिट बराबर क्या होता है? अरे सर इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम। हम बोले बाबू हमको इन्वेस्टमेंट चाहिए तो सर टाइम से भाग दीजिए ना। हम बोले किसको, जब प्रॉफिट को इन, इन टाइम से डिवाइड कर दे तो बाबू तो क्या हो जाता है, बोलो सर ये निकल जाता है इन्वेस्टमेंट यानी निवेश का अनुपात, यही तो पूछा था। तो सर ये बताइए प्रॉफिट का तो रेशियो दे ही दिया है, तो हम बोले किसका रेशियो नहीं दिया ये तो बताओ। सर टाइम का रेशियो दिया, हम बोले हाँ, तो कुछ कटने वाला तो है नहीं, तो टाइम का तो रेशियो वही हो जाएगा चौदह आठ और सात, क्योंकि कुछ कट नहीं रहा है, देख लो। बोला सर ये लोग कितना कितना समय के लगा, ये चौदह ये आठ और ये कितना हो जाएगा सात, एक बार आप देख सकते हैं। हम बोले ठीक है सर, आगे दिया हुआ देख लो यहाँ पे इनका धन क्रमशः चौदह पंद्रह देखो ना। तो सर यहाँ पे हम बताइए टाइम का रेशियो दिया हुआ, हम बोले हाँ दिया हुआ है, कितना चौदह अनुपात कितना आठ अनुपात कितना सात, कुछ कट नहीं रहा, गुड। आइए यहाँ चिपका दो सर, यहाँ चिपकाओ। हम बोले हाँ। प्रॉफिट का इन्वेस्टमेंट देखो कौन कौन आदमी था, तीन आदमी था। हम बोले ए बी, एकदम सिंपल भाषा, सिंपल भाषा भैया, इन्वेस्टमेंट बराबर समझ में आ गया सर। प्रॉफिट का रेशियो कितना दिया था आपको बताओगे? हम बोले दिया था ना सर, प्रॉफिट वाला कितना है पाँच अनुपात सात अनुपात कितना हो जाएगा बोलो आठ। सर इसको डिवाइड करना पड़ेगा ना, हम बोले किससे डिवाइड करोगे सर, इसका जो भी होगा किस क्या टाइम, हम बोले ये हो जाएगा चौदह, ये हो जाएगा सर कितना आठ, और ये होगा हमारा कितना हो जाएगा बोलो बाबू सात। अब क्या करते हैं बोलो सुनो, कुछ नहीं करते हैं, ध्यान सुनना मेरा बात। सर ये तो रेशियो हो ही नहीं सकता। हम बोले कैसे हो सकता है, रेशियो कल पढ़ाया हूं मैं आपको कि रेशियो कभी पी वाई क्यू के फॉर्म में नहीं हो सकती है। वर्ड सर तो कैसे चेंज करोगे? हम बोले ध्यान सुनो कैसे चेंज करो, अभी तुम बता रहे हैं चेंज कैसे करेंगे हम, ध्यान सुनो इधर अभी, हम्म ध्यान सुनो सर, नीचे वाले सबको देख लो। हम बोले चौदह आठ और सात का एलसीएम कितना होता है सर, वो तो छप्पन होता है। हम बोले छप्पन से सबको क्या कर दो, बस तुम लोग मल्टीप्लाई कर दो सर, छप्पन को सबको सबसे मल्टीप्लाई कर देना, मामला अपने आप क्या होगा लिपट जाएगा। सर हम लिपटा दें, हम बोले हाँ। सात से कराओ कितना बार में, बोलो बाबू आठ बार में, ठीक है सर। ये कटा दो कितना बार में, सात बार में। सर चौदह से कटाओ कितना, चार बार में, बाबू चार पंचे क्या हो जाएगा बोलो सर, अब हो जाएगा बीस अनुपात सती सती उनचास और अठी अठी कितना चौंसठ, ठीक है। तो बीस उनसठ उनचास और चौंसठ कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी। देख पा रहे कि नहीं? तो इतनी खूबसूरत सवाल है गाइस, इसको आपको बहुत ही उम्दे सवाल से क्या करना पड़ेगा, ठीक है। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल फटाफट से करते हैं।
ठीक है। चलिए कम समय में सारा चीज मैं आपको रिवीजन करा दूंगा प्रीलिम्स के लिए, कभी आपको दिक्कत नहीं होगा। सर ये क्या बोला टाइप थ्री बोलिएगा, हम बोले ए बी सी तीन क्या पता है चारागाह है, ठीक है, जिसमें से क्या चारागाह मतलब समझ रहे हो ना, जहाँ गाय बैल सब चढ़ते हैं, ठीक है। अब तो गाय कपल्स भी चढ़ने लगे उसमें जाकर, ठीक है, वो सब है ना, समझ रहे, पार्क वगैरह में सब कपल्स भी नजर आते हैं, ठीक है। चलो इधर आओ, आप समझिएगा। अब आइए ए बी और सी एक चारागाह है, तीनों है, हम बोले ठीक है, आप समझिएगा गाइस, यहाँ पर समझिए अब क्या क्या देखो किसने कितना क्या कोई बेल को छोड़ दिया वहां पे ले जाके चरने के लिए, समझिएगा, ठीक। यहाँ पे भाई ए बी और गाइस कितना हो जाएगा बोलो सी। आइए ए ने क्या दस ऑक्स को छोड़ दिया सात मंथ के लिए, बहुत बढ़िया सर। देखिए ये दस छोड़ा है सात महीने के लिए, गुड। जितना टाइम दिया उससे मल्टीप्लाई करना भूलना मत, क्योंकि हमें लास्ट में प्रॉफिट देना है या किराया देना, बात बराबर है, समझा। बी ने बारह छोड़ दिया है कितने दिन के लिए भैया, पांच महीने के लिए, गुड। सर सी ने कितना छोड़ा है बताओगे? हम बोले सी ने तो पंद्रह छोड़ा भैया तीन महीने के लिए। तो भाई हम निकाल क्या रहे हैं सर, हम तो रेशियो निकाल रहे हैं ना। हम बोले तो छोटा करो ना, सबसे स्मॉलेस्ट फॉर्म का नाम रेशियो होता है। कब समझाते कल की क्लास में, फिर आज बोल रहा हूं मैं। सर क्या करूं, हम बोले पांच से निपटाओ सर, पांच तिया पंद्रह और पांच दूनी कितना दस, अब तो कुछ कटिए नहीं रहा, बोले सात दूनी कितना हो जाएगा चौदह अनुपात ये बारह और अनुपात कितना हो गया नौ। हम बोले इसी रेशियो में इन तीनों को क्या करना पड़ेगा और चारागाह का क्या करना होगा, पैसा चुकाना पड़ेगा। हम बोले गुड। तो सर टोटल कितना चुकाएगा देख लेते हैं लोग, तो कितना रेंट चुका रहा है टोटल भैया? बोला सर एक सौ पचहत्तर देना पड़ रहा है। हम बोले कौन कौन, देखो टोटल हमारे हिसाब से एक सौ पचहत्तर तो नहीं होगा। हम बोले कितना होगा, यहाँ पे देख लो इक्कीस और कितना चौदह, हम बोले पैंतीस। हम बोले हमारे हिसाब से भैया पैंतीस रुपया तुम्हारा टोटल किराया हुआ। सवाल बोला बेटा एक सौ पचहत्तर है। हम बोले क्या दिक्कत है, तो हमारा जो है समझो हमारा ये पैंतीस का मान एक सौ पचहत्तर के बराबर, तो सर पैंतीस से कटाएंगे तो एक बार एक का मान कितना हो जाएगा पाँच, और एक का मान अगर पाँच के बराबर हुआ इसका मतलब बताऊं क्या होगा? बोला सर देखिएगा how much must C pay, तो सी को कितना देना पड़ेगा? बोले सी को तो नौ के बराबर देना पड़ेगा, एक का मान पाँच तो नौ गुने पाँच करोगे इसका मतलब कितना देना पड़ेगा पैंतालीस। तो देखो ऑप्शन कौन सा है गाइज, ऑप्शन हमारा ए है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। तो पैंतालीस आपका आंसर हो जाएगा। बात समझ आया कि नहीं? उम्मीद करते हैं एक ही काम करना, पूरे पार्टनरशिप में एक काम करना है, investment into time, investment into time, एकदम बक डालो इसको, रट डालो, ठीक। चलो सर अगला सवाल कराओगे क्या? हम बोले अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे यूं रहा, ठीक है। चलो गाइस टाइप फोर की बात करेंगे, बहुत ही उम्दा सवाल है ये, वो सवाल है गाइस जो है ना, समझ रहे हो, इतनी खूबसूरत सवाल है कि क्या बोले, सवाल के आंसर लाने के बाद गलत करते हो, समझ रहे हो, सवाल लाने के बाद मतलब हाथ में आने के बाद चली जाती है, समझ रहे हो, बस उसी तरह है, आंसर लाओगे लास्ट में तुम गलत कर जाओगे, तो वो बात है यहाँ पे यार तुमको सीखने को मिलेगा, आइए सिखाते हैं आपको। सर क्या बोला, बोला ए स्टार्ट हिज बिजनेस, यानी हिंदी में बोले सर ए ने अपना व्यापार शुरू किया पचासी हजार के साथ, कुछ महीने बाद, रुक, अभी तक तुम जितना सवाल किया था ना, दो पार्टनर या तो एक साथ आ जाता था, या तो कोई दो महीना बाद, या तो कोई तीन महीना बाद आता था, ठीक, लेकिन ये ऐसा नहीं है, ये कुछ महीना बाद आ रहा है। सर कुछ महीना का मतलब क्या समझें, दो महीना, चार महीना, पांच महीना। बोले अरे सुनो, हम आपको क्या समझाते बिजनेस के में, ये पूरा बिजनेस डायरेक्ट टॉपिक है। हम बोले हाँ सर, तुम कितने पैसे इन्वेस्ट किए और कितने समय तक किए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्या फर्क पड़ता भैया तुम कब आ रहे हो, हमें मतलब उस बात से है कि तुम्हारा कितने दिन बिजनेस में रहे हो, ठीक है। तो पहला काम ठीक है सर, तो ये बयालीस हज़ार जो है सो पाँच सौ के साथ बिजनेस में जुड़ गया है। यदि वर्ष के अंत में, ये लाइन जानता सबसे इंपॉर्टेंट है, वर्ष के अंत में जो बोलता है ना, साल के अंत में, at the end of the year, ये यही इंपॉर्टेंट, ये बतलाता है कि बिजनेस चला कितना दिन का था, ठीक है सर। लाभ जो बांटा गया तीन अनुपात, साल के अंत में मतलब ये दोनों लाभ कितना बांट लिया, तीन अनुपात एक में बांट लिया। तो बी कितने दिन कितने समय के लिए जुड़ा था, बी कितने समय के लिए जुड़ा था, यहां पे दो चीज पूछ सकता सवाल, सुन लो, कितने समय के लिए जुड़ा था, कितने दिन के बाद आया था, दोनों अलग अलग है। तो ज्यादातर सवाल भी पूछ सकता है कितने दिन के बाद आया था, दोनों का आंसर अलग अलग आएगा, मैं दोनों का ऑपरेशन कर डालूंगा। चलो सर बताओ, ये हो गया, हम बोले हाँ, ये बी हो गया। सर एक चीज बताओ, हम क्या निकाल रहे हैं, हम बोले रेशियो। तो सर एक चीज बताओ, ये पचास, ये पचासी हजार था, ये बयालीस या पाँच सौ, पहले दो दो जीरो का यहीं पे क्या कर लो तुम, टाटा बाय बाय करा दो, क्योंकि रेशियो निकालने बाद में कटेगा। हमारा मन तो चल रहा है पच्चीस से यहीं कटा दूं, सही बता रहा हूँ, हम पच्चीस से कटा के और छोटा कर लेंगे। इन्वेस्टमेंट जितना जल्दी छोटा कर लोगे यहाँ पर तुम्हारा कैलकुलेशन उतना आसान हो जाएगा। सर इन्वेस्टमेंट और छोटा कर लो, हम बोले पच्चीस से कटा दूं, हम बोले कितना कट जाएगा बताऊं, आठ चौक बत्तीस और दो चौंतीस, पच्चीस से कटा देंगे चौंतीस बार में, और ये पच्चीस से कट जाएगा बोलूं सत्रह बार में, सर सत्रह बार में सत्रह से कटा देंगे दो, अरे दो ये बार में कटिए रहा था यार, ये सीधा इसका डबल है, छोड़ो इसका, रुको रुको रुको, इतना क्यों कहानी बता रहा हूँ भैया, क्या सर? हम बोले सीधा देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो तुम लोग, ये इसका डबल है, हम बोले हाँ, तो इसको छोड़ा काट दो, इसको दो बार में काट दो। इसका मतलब समझो सर, दो ए ने अगर दो रुपया लगाया होगा तो बी ने एक ही रुपया लगाया होगा बिजनेस में, बात समझा। इन्वेस्टमेंट को वहीं छोटा कर लो यार, काहे यहाँ पे लाके तुम अपना सर दर्द करोगे। सर ए ने बिजनेस की शुरुआत किया, मतलब ए तो पूरा बारह महीना रहा होगा, इसमें किसी को कोई शक है क्या, क्योंकि एक साल का बिजनेस है। सर बी कब आया, हमको भले हमको क्या पता, हम इतना जानते हैं बी एक्स महीना रहा होगा, तो सर नहीं पता, इसको एक्स मान लो, ठीक है, एक्स महीना रहा होगा। बात समझ में आया कि हाँ सर समझ में आ गया। तो मुझे बाबू बताओ तो ए और बी के हिसाब से समझो, ए और बी का जो है सो रेशियो क्या हो जाएगा प्रॉफिट का, हमारे हिसाब से देखो यहाँ पे चौबीस, यहाँ पे देखो ना ये ये चौबीस हो जाएगा कि नहीं, देखो हमारे हिसाब से सर इसका प्रॉफिट का रेशियो चौबीस अनुपात कितना होगा, एक्स होगा नहीं, हम बोले हाँ सर चौबीस अनुपात कितना होगा हमारा, एक्स होगा। हम बोले सुनो ध्यान से, हम बोले ये हमारे हिसाब से है, हम बोले हाँ। सवाल बोल रहा ना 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 तीन अनुपात एक में, हम बोले गुड, आ जाओ आ जाओ। हम बोले भैया हमारा हिसाब है कि चौबीस अनुपात एक्स में पैसा बांटे हो। सवाल बोला नहीं हम तो तीन अनुपात एक में बांटे थे। हम बोले बहुत बढ़िया, तो बाबू तीन से निपटाओ इसको आठ बार में, और इसका मतलब एक्स इधर गुना करो, एक्स बराबर कितना हो जाएगा आठ मंथ। तो आंसर तुम्हारा फिलहाल आठ ही मंथ होगा। क्यों, ये बिजनेस में कितना दिन तक रहा था, सवाल आपसे ये पूछा था कि बिजनेस में रहा कितना दिन है, कितने समय के लिए बिजनेस में जुड़ा था। सर ये आठ महीना आंसर तुम्हारा सही है, कौन सा ऑप्शन है पहला। लेकिन सुन लो ये सवाल एक और बात पूछेगा, कितने दिन के बाद आया था, पूछूं, एक साल का बिजनेस था और कोई आठ महीना बिजनेस रह रहा, मतलब वो चार महीने बाद आया होगा, कॉमन सी बात है यार, बारह महीने में आठ महीना घटा दो कितना बचेगा, चार महीना। तो ये दोनों सवाल के लिए तुम तैयार रहना, ठीक है, याद रखना कोई ना कोई पटक देगा आपके सामने। डन, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर आएगा, तब तक उम्मीद करता हूं इसको आप रफ कर चुके होंगे।
ये रहा एक खूबसूरत सवाल। सर ये सवाल कैसा है? बोले एकदम बेहतरीन सवाल है, ठीक है। इसकी तारीफ भी करूं तो क्या करूं बताओ, तारीफ हालांकि करना नहीं चाहिए, चलो फिर भी कर देता हूं सवाल की। सर ए और बी जो है सो एक पार्टनरशिप में इंटर किया बिजनेस के तौर पर। कितना कैपिटल पता है? सात अनुपात आठ। कैपिटल का मतलब निवेश, वही पूंजी बोल सकते हो, ठीक है। मतलब ए जो है सो बिजनेस में आया और बी दोनों ने मिलकर एक बिजनेस की शुरुआत किया। हम बोले ठीक है, हिंदी में देख लो, ए और बी सात अनुपात के आठ के अनुपात में पूंजी के साथ एक साझेदारी में प्रवेश किया। हम बोले वही बतवा है, समझा। तो सर ए ने सात रुपया लगाया होगा तो बी ने इसमें कितना लगाया होगा, मान लो आठ रुपया, ठीक है। सर आगे बोला at the end of the eight month A ने विड्रॉ, है ना, आठ महीने बाद अंत में अपना ए ने अपना पैसा धन वापस ले लिया, मतलब ए बिजनेस छोड़कर चला गया। आठ महीने के बाद ही ए छोड़ दिया। हम बोले इसका मतलब बात क्लियर है। हम बोले क्या सर, ए इस बिजनेस में मात्र आठ महीने के लिए रहा होगा तो आठ महीने के लिए रखो इसको, बात समझा। हम बोले बहुत बढ़िया, ठीक है सर। आइए सेम सवाल दोनों हो गया क्या ये? अच्छा ठीक है, उस सवाल को उल्टा करते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं। आगे बोला है कि लास्ट में ये लोग अपना जानते हो बिजनेस में क्या किया, प्रॉफिट कैसे बांटा सर, ये सात अनुपात ग्यारह में बांटा वर्ष के कितना अंत में, ठीक है, अच्छा वर्ष के अंत में नहीं, बोला कि लास्ट में प्रॉफिट सात अनुपात ग्यारह में बांटा। बोले बहुत बढ़िया। और सवाल भी बोला था बी ने पूंजी में कितने समय के लिए लगाया था, सेम सवाल हो गया पिछला और ये, ठीक है। चलो हमको इसमें उल्टा थोड़ा करना था, ठीक है, हमको इसमें ये लगाना था कि ये कितने दिन के बाद आया था। हम बोले कोई बात नहीं है, ठीक है। चलो हम बोले ये एक्स महीने तक रहा होगा, बात खत्म। तो सर पहले छोटा करो रेशियो बनाओ, आठ से आठ खत्म। तो सर हमारे हिसाब से इसका प्रॉफिट का रेशियो कितना हो गया, सात अनुपात कितना हो गया बोलो, एक्स। हम बोले रुको, हमारे हिसाब से प्रॉफिट का रेशियो सात अनुपात एक्स है। सवाल बोला नहीं भैया, प्रॉफिट बांटा है सात अनुपात ग्यारह में। बोले लो हमारा प्रॉफिट तुम्हारे प्रॉफिट के रेशियो बराबर, सात से सात कटा दी बाबू, एक्स का मान कितना हो गया ग्यारह। तो ये ग्यारह महीने तक इसका पैसा लगा रहा था, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। तो सर आंसर कौन सा हो गया, ग्यारह मंथ बी वाला। कितने दिन के बाद आया होगा, तो सर कितने दिन के बाद आया होगा, तीन महीने बाद। डन। चलिए सवाल को जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, एक और उम्दा और एक खूबसूरत सा सवाल है गाइस, देखते हैं कि क्या इस सवाल के बारे में सोचते हैं। बोला सर देखिएगा, हमें तेरह हजार नौ सौ पचास की राशि को तीन व्यक्तियों एबीसी में विभाजित करना है, बांटना है। हम बोले बांट दो, बांटने के लिए क्या चाहिए, रेशियो। बी को ए के हिस्से का दोगुना मिलना चाहिए और सी को बी के हिस्से से दो गुने से पचास कम मिलना चाहिए। ओके आओ बाबू, तीनों का बात बोल रहा है। हम बोले हाँ, तीनों को कितना मिला ये बताओ, हमको समझ में आ गया। हम बोले गुड, बस यहाँ पे बात पढ़ लो, ठीक है। तीनों को बांटना है तेरह हजार नौ सौ पचास। हम बोले बांट देंगे भैया, रुक जाओ रुक जाओ, ठीक। सर बी को ए के हिस्से का दोगुना, बी को ए के हिस्से का दोगुना, ठीक है। तो अब यहाँ पर समझेगा, इंग्लिश में बोला है ना, हाँ, B must get double of A. तो अगर इसको अगर एक्स मिलेगा तो इसको टू एक्स। सर ये टू एक्स क्यों मान लिए, क्योंकि आपको यहाँ पे पचास घटाना पड़ेगा एक रियल मान, तो रियल मान में पहले चेंज करके रख लो।
सवाल क्या बोला सर बताओगे? बोला C must get 50 less than double of B share. Hindi वही बोला है, सी को बी के हिस्से के दोगुने से 50 कम। ए इसका दो गुना सर क्या हो जाएगा, चार एक्स से 50 कम किसको मिला? ये मिला सर सी को। हम बोले भैया तीनों को जोड़ेंगे तो कितने बराबर होना चाहिए सर? वो बराबर होना चाहिए ना उसका। हम बोले बहुत बढ़िया, लो तीनों को जोड़ता हूं। टोटल को टोटल के बराबर करने में हमें तो तकलीफ नहीं है, और आप क्या सोचते हो जल्दी से हमको बता दिया करो, ठीक है सर। इसको किसके बराबर करोगे? हम बोले क्या है उधर भैया, तेरह हजार नौ सौ पचास, रहने दो सर। इसको बताओ चार दो तीन के कितना हो गया, सात एक्स, देख लो छः और क्या सात एक्स। और ये सर सुन लो, ये पचास को उधर काहे नहीं जोड़ दिए, ये माइनस उधर जाके प्लस हो जाएगा, तो जब प्लस होगा ना तो उसको चौदह हजार बना देगा। देख लो वो चौदह हजार बनने के लिए बेचैन था, वो पचास वो अपना मांग रहा था, पचास दे दिए, ले जा भैया तू अपना, अपनी अमानत की हिफाजत तुम करो, हम क्यों करें भैया, सात से कटा दो इसको सर, ये दो हजार बार में तो यार रखना है, सुन लो एक्स का मान कितना हो जाएगा 2000, कितना 2000 सर एक्स का मान 2000 हो गया। हम बोले हाँ सर। पूछा किसका share of share will be किसका, ए का। तो भैया ए का शेयर तो एक्स से माना था तुम लोग यार, एक्स से तो माना था। ऑप्शन नंबर कौन सा है देखो सी। तो खट से सवाल ने दम तोड़ दिया, स्क्रीनशॉट ले लो और आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। सेशन में आगे बढ़ते हैं कुछ और खूबसूरत अंदाज में खूबसूरत सवाल के साथ। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे गाइज ये रहा सर, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है, उम्दा सवाल है, बहुत खूबसूरत सवाल है। क्या बोलते हैं देखो, इस सवालों में आप अभी भी एक्स वाई मानोगे, हम भरोसा तुम करो यार। ये फ्रैक्शन वाले सवाल को देखकर पता है तुम्हारा हार्ट बीट बढ़ जाता है। हम बोले क्यों बढ़ जाता है, क्योंकि तुम हमारे अंदाज में सॉल्व नहीं करोगे इसलिए। लेकिन आज मैं सिखा के रहूंगा, मैं भी कसम खा लिया हूं, ठीक है। चलो सर, ए बी और सी जो है सो एक पार्टनर बन गया बिजनेस में। हम बोले बहुत बढ़िया, साझेदार बन गया। एक पूंजी का वन थर्ड, समझिएगा मतलब समझो इस बिजनेस जितने रुपये का टोटल शुरुआत हुआ होगा, मतलब ये बिजनेस जितने की शुरुआत हुआ है उसका वन तिहाई कैपिटल अकेले किसने लगाया है, ए ने। और जितने समय के लिए शुरू हुआ होगा वो वन फोर्थ समय के लिए, लिखा है साफ साफ, ए पूंजी का एक तिहाई भाग वन फोर्थ समय के लिए देता है। जितने टोटल समय होंगे उसका वन फोर्थ समय के लिए ए ने लगाया। और जितना सर जितना क्या समय है, कुछ दिया, हम बोले कुछ नहीं दिया है, इसलिए तुम यहाँ पे हो सकते हो परेशान, लेकिन होने नहीं दूंगा। आइए पढ़ते हैं सर, बी पूंजी का वन फिफ्थ भाग, जितना टोटल पूंजी होगा उसका एक बटे पांचवा भाग बी ने, और सर जितना समय होगा उसका वन बाय सिक्स समय के लिए लगाता है। और सी ने शेष पूंजी को सी पूरे समय के लिए लगाता है, ये लाइन पढ़ना, पूरे समय के लिए। तो सर हम कैसे मानते हैं समय के लिए, बताओगे क्या? हम बोले हाँ बताता हूँ, तुम पहले पूंजी पर फोकस करो। सर पहले बार में पूंजी कितना था, वन थर्ड, और बाद में पूंजी कितना, वन फिफ्थ। मुझे बताओ सर वन थर्ड और वन फिफ्थ तुम कैसे लॉजिक डेवलप करोगे हम बताते हैं। आप बोलो इसका नीचे वाला देखो पांच और तीन, कोई ऐसा नंबर बताओ जो पांच और तीन दोनों से कट जाए। सर वो तो पंद्रह है, वो तो तीस है, वो तो पैंतालीस है। हम बोले पंद्रह मान लो, उनका है उतना आगे जा रहे हो तुम लोग, ठीक है। तो इसका मतलब बाबू समझ लो, यहां पर हम टोटल कैपिटल मानेंगे कितना, इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा बाबू पंद्रह। तो याद रखिए टोटल कैपिटल अपने मन से मान लिए पंद्रह, तुम्हारा मन तुम तीस मान लो, आंसर गलत नहीं होगा।
सर ये बात होगी? हम बोले हाँ। आओ थोड़ा टाइम पर कमेंट करोगे? हम बोले सर टाइम पर कमेंट कर लेंगे, क्या दिक्कत है। एक टाइम बाबू यहाँ पे दिया है कितना, वन फोर्थ, ठीक है, वन फोर्थ। सर एक समय दिया है किसका, बी का कितना, एक वन सिक्स। हम बोले सर यहाँ पे टोटल टाइम कैसे मानोगे? हम बोले आपसे आपसे पूछता हूँ कि इसका क्या होगा, चार और छः, ऐसा नंबर बताओ जो चार और छः दोनों से कट जाए। सर वो तो बारह होता है। हम बोले मान लो ना भैया, चौबीस मत, चौबीस मान सकता है नहीं, बारह मानो ना। हम बोले मान लिए हम लोग बारह मंथ, ठीक है। चलो बात क्लियर हुआ। अब सर शुरुआत कर दे। हम बोले हाँ, ये मानना इंपॉर्टेंट था, सवाल ने दम तोड़ दिया, जैसे तुम मान लिया ना तो दम तोड़ दिया। सर आओ ए ने देखो, ए ने टोटल, अब डायरेक्ट बोलना टोटल कितना पंद्रह, उसमें से वन थर्ड, तो पंद्रह का वन थर्ड कितना होता है, पांच होता है। लिख के मत दिखा देना यहाँ पे, उतना दिमाग होना चाहिए कि सर पंद्रह का वन थर्ड होता है पाँच, मतलब ए ने पाँच रुपया लगाया। सर कितना समय के लिए, तो वन फोर्थ समय के लिए। हम बोले टोटल समय कितना माना है बारह, बारह का वन फोर्थ, बारह गुने वन फोर्थ का मतलब तीन, कितना हो गया बाबू तीन। तो सर इसका मतलब तीन महीने के लिए लगाया होगा। बात क्लियर हुआ। सर बी क्या किया, हम बोले वन फिफ्थ पूंजी, पूंजी कितना पंद्रह, उसका फिफ्थ मतलब पाँच से भाग दो कितना हो जाएगा तीन, मतलब ये तीन रुपया लगाया, ठीक है। सर कितना समय के लिए, हम बोले वन सिक्स समय के लिए, मतलब बारह समय माने उसको छः से भाग दो कितना होगा दो, मतलब दो महीने के लिए, डन। अब सी बोला सर शेष पूंजी, हम बोले शेष पूंजी, टोटल पूंजी कितना लगाया था पंद्रह, ये यहाँ पे देखो ए ने पांच रुपया लगा लिया और बी ने लगा लिया तीन, पांच और तीन कितना होता है आठ, तो पंद्रह में जब आठ घटाओगे तो कितना बचेगा बाबू सात, मतलब ये बचा हुआ सात रुपया लगाया होगा। आप पूरे समय के लिए बोल दिया, पूरे समय के लिए बाबू मतलब बारह महीना जो माने हो तुम, ठीक है। अब चलो कैंसिल करके सवाल ने दम तोड़ेगा। सर तीन से कटाओगे, हम बोले तीन से तीन कट जाएगा। सर कटा क्यों रहे हो, क्योंकि रेशियो चाहिए ना बाबू, रेशियो सबसे स्मॉलेस्ट फॉर्म को बोलते हैं। सर अब कुछ कटेगा, हम बोले कुछ नहीं कटेगा। ये पाँच रुपया, इसको दो रुपया और इसको मिलेगा कितना सच्चो अट्ठाईस रुपया। हम बोले हो गया, हम बोले हाँ हो गया। हम बोले टोटल तुमको कितना पैसा मिला बताए, हम बोले क्या, हम बोले रुको टोटल प्रॉफिट कितना हुआ, हम बोले पाँच और सात और अट्ठाईस, मतलब हमारे हिसाब से तुम लोग को तीनों को टोटल लाभ जो बिजनेस में हुआ कितना हुआ पैंतीस रुपया, कितना हुआ पैंतीस रुपया, ठीक है। हम बोले ठीक है। सर सवाल बोला कि पैंतीस रुपया नहीं हुआ है, हम बोले कितना हुआ है अठारह सौ बीस। हम बोले हमारा पैंतीस का मान तुम्हारे अठारह सौ बीस के बराबर होगा। और सवाल बोला सर क्या ए का चाहिए, ए का मतलब पाँच का चाहिए। सुनो एक रेशियो का मैं यहाँ से कितना होगा, अरे सर वो अठारह सौ बीस होगा और डिवाइड बाय कितना होगा पाँच। अरे सर हमको एक नहीं, हमको ए का चाहिए मतलब पाँच चाहिए, तो सर पाँच से गुना करो ना, पाँच का मतलब क्या अठारह सौ बाबू बीस डिवाइड बाय कितना पैंतीस और गुने कितना पाँच। सर पाँच से कटाओ कितना सात बार में, और सात से भाग दे दूं क्या, सात दूनी चौदह और सात छक बयालीस और जीरो मतलब दो सौ साठ। सर दो सौ साठ है कि नहीं को ऑप्शन में, हम बोले होगा ना भैया, कहीं ना होगा। सर ऑप्शन नंबर बी देख लो, तो मतलब ए का जो होगा कितना होगा दो सौ साठ रुपया होगा। बात समझा कि नहीं? तो सर ये उम्दा सवाल था, मैं उम्मीद करता हूँ सिंपल भाषा में हमको समझा दिया, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे।
ये रहा एक खूबसूरत सवाल है, ये बहुत आसान सवाल है। इस तरह सवाल है कई बार आपको मिल जाता है और आसान सवाल हम छोड़ देते हैं, याद रखिएगा। क्योंकि गाइस मैं फिर बता दूं कि आपको जो ठोकर लगती है ना पहाड़ों से नहीं, पत्थर से लगती है। पहाड़ तो बड़ा होता है, दिख जाता पहाड़ है, पत्थर हमें दिखता नहीं और हम उसको इग्नोर मार देते हैं, वहीं से हमें ठोकर लगती है, हम गिर जाते हैं। ठीक है, चलो आइए। बोला सर मीना एक बिजनेस की शुरुआत की बारह हजार के साथ, समझिएगा, और पांच महीने बाद जो अभय है इस बिजनेस में ज्वाइन कर लिया कितने, नौ हजार के साथ। कितने, नौ हजार के साथ। बिल्कुल क्लियर है क्या? ठीक है, आइए, कोई दिक्कत नहीं है। हिंदी में नाम चेंज हो गया, कोई दिक्कत नहीं, नाम चेंज होने से क्या फर्क पड़ता है, वो आदमी वही है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आओ करना क्या, बोले कोई दिक्कत नहीं सर, यहाँ पे मीना है इसको मीना लिख देते हैं, आइए, और ये अभय है तो इसको अभय लिखते हैं। भाई समझो एक बात मुझे आप बता सकते हैं क्या? हम बोले क्या सर? हम बोले ध्यान सुनना कि दोनों का इन्वेस्टमेंट दिया हुआ बारह हजार और नौ हजार। हम बोले इन्वेस्टमेंट को पहले छोटा कर लो आप, क्यों, रेशियो आसान हो जाएगा। सर तीन हजार से कराओ ना तीन बार में, और तीन हजार से कराओ चार बार में, इसका मतलब बोल तो मीना ने लगाई बिजनेस में कितना, बोलो चार, तो अभय ने कितना लगाया बोलो तीन रुपया। सर ये बारह हजार नौ हजार नहीं लिखेंगे, हम बोले लिखोगे फिर तो कटा के वही तुम छोटा करोगे, पहले कर लो ना। हम बोले बहुत बढ़िया। आगे लिखा है क्या, वर्ष साल, वर्ष के अंत में, मतलब सर बिजनेस एक साल का था ये कंफर्म है, वर्ष के अंत में कुल लाभ कितना हुआ बताओगे क्या, फोर फोर वन सिक्स। तो सर मीना का लाभ का हिस्सा कितना होगा? हम बोले रुको टाइम बोलो सर, मीना ने शुरुआत की मतलब मीना तो पूरा बारह महीना रही होगी। हम बोले बहुत बढ़िया सर, अब है तो पांच महीने बाद ना आया। हम बोले हाँ, तो सर इसका मतलब सात महीना रहा होगा। हम बोले सब सात से गुना कर दो बाबू, समझो ये तीन से गुना इसको डिवाइड करो चार बार में, तो इसका मतलब सर सोलह अनुपात सात जो है सो इन दोनों का लाभ का अनुपात है। मतलब मीना को अगर लाभ सोलह रुपया हुआ होगा तो अभय को कितना मिला होगा, सात रुपया। डन। सर टोटल लाभ बताओगे? हम बोले भैया टोटल लाभ तो हमको दिख रहा है तेईस रुपया। कितना, तेईस। सवाल बोला सर तेईस नहीं है टोटल लाभ। हम बोले बाबू कितना है सर, ये तो लाभ बता रहा है कितना, हम बोले कितना बता रहा है फोर फोर वन सिक्स। तो तेईस से जब कटाओगे ना तो एक का मान आएगा कितना वन नाइन टू। एक का मान वन नाइन टू अगर आ भी गया तो सवाल पूछा सर मीना का, मीना का मतलब कितना सोलह, सोलह का मान निकाल दें। हम बोले सोलह गुना कितना वन नाइन टू, तो सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस सौ, ठीक है, और सोलह अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस, ठीक है, तो इसका मतलब हो जाएगा आंसर कितना तीन हजार कितना बहत्तर, तीन हजार बहत्तर। देख लो एक बार कौन सा ऑप्शन है गाइस, फटाफट से गुना सही किया हूँ, ठीक है, देख लो, तो ऑप्शन नंबर कौन सा है गाइस, बी, ठीक है। तो इस तरीके से गाइस आपको समझ में आ गया होगा कि टोटल प्रॉफिट को टोटल प्रॉफिट के बराबर करना, एक का मान निकालना, सवाल ने दम तोड़ दिया, ठीक है। चलिए उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको सब कुछ क्लियर रहा होगा। आगे हम लोग बात करते हैं, ठीक है। एक और सवाल है, एक उम्दा सवाल है गाइस, वही बिजनेस वाला सवाल था, तो हम उम्मीद करते हैं ये आपको हम पार्टनरशिप में वर्किंग पार्टनर, स्लीपिंग पार्टनर कौन सा आपको समझा पाऊंगा और हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए एक सवाल है, ज़्यादा सेशन लंबा खींचेंगे नहीं हम लोग, क्योंकि हम लोग पार्टनरशिप और एज की कॉन्सेप्ट को हम बहुत ही डिटेल में डिस्कस कर चुका हूं। आगे बढ़ रहा देखो, एक प्रणव और एक परवीन दो दोस्त हैं। हम बोले बहुत बढ़िया सर, दोनों ने बिजनेस की शुरुआत किया, कितना कितना में, ये इन्होंने प्रणव लगाया कितना साठ हजार, परवीन ने लगाया छियानवे हजार। सुनो भैया दोस्त इधर आओ, ठीक है, इधर देखो, इधर प्रणव और प्रवीण, ठीक है, ठीक है सर। हम बोले सुन लो, दो पार्टनर है, दोनों का इन्वेस्टमेंट दिया, पहले छोटा कर लो। कैसे सर? बोले बारह पंचे साठ है और ये क्या बोलो बारह ठीक छियानवे, पहले छोटा कर लो, मतलब लगा लो कि प्रणव ने लगाया पाँच रुपया और ये लगाया कितना आठ रुपया। बात समझ में आया क्या? हम बोले ठीक है सर। मतलब दोनों ने बिजनेस की शुरुआत किया। साल क्या बोलता है जानते हो, प्रणव क्या करता है, देखो यहाँ पे प्रणव क्या करता है, ना, ना, ये, ये कहा भैया, हाँ, प्रणव ने लाभ से पंद्रह सौ रुपया प्रति माह का वेतन लिया क्योंकि वह बिजनेस का चला रहा था। सुन लो, तो ये जो प्रणव है ना, ये बिजनेस को संभाल रहा था, मतलब वर्किंग पार्टनर था। ये बोला भैया सुनो, हमको महीना देना पड़ेगा पंद्रह सौ रुपया। बोला क्यों? बिजनेस संभाल रहे हैं। और आगे सवाल बोला है वर्ष के अंत में, मतलब बिजनेस बारह महीना था और इस बिजनेस से लाभ कितना हुआ, चौवालीस हज़ार रुपया। तो पहले प्रणव को तुम कितना दोगे पहले बता लो अलग से। हम बोले भैया प्रणव रुक जाओ, तुमको देते हैं पैसा, रुक जाओ। तो ये प्रणव जो मांग रहा है ना इसको दे दो। सर पंद्रह सौ रुपया महीना देंगे और ये बारह महीना तक देना पड़ेगा, बारह गुने पंद्रह हो गया अठारह हज़ार, तो अठारह हज़ार तो यही ले लेगा यार। हम बोले अच्छा लेना देना पड़ेगा, बिजनेस संभाल रहा है तो। तो टोटल लाभ तुम्हारा हुआ कितना है सर? टोटल लाभ कितना हुआ है? हम बोले टोटल लाभ हुआ तुम्हारा चौवालीस। तो सुनो अब शेष कितना बच जाएगा, देखो ए शेष कितना, रेस्ट कितना बचेगा, अब देख रहा हूँ भैया तुम बताओ। सर चौवालीस हज़ार तो कमावे किए थे हम। हम बोले हाँ, तो अठारह हज़ार तो दे ही दिए हम लोग, तो दे दो, देना पड़ेगा। तो बचा कितना? हम बोले सर बचा है कितना? हम बोले छब्बीस हज़ार बचा है। देख लो बाबू, यही छब्बीस हज़ार को क्या करना होगा, बांटना पड़ेगा। जो देने के बाद बचता उसको बांटते भैया, किस अनुपात में गिवन। अब बोलो सर इसको टाइम का कोई चर्चा नहीं किए। हम बोले कितना बार बोलूं भैया कि दो आदमी एक साथ बिजनेस की शुरुआत करे और अंतिम तक दोनों बना रहे तो आपका इन्वेस्टमेंट ही प्रॉफिट का रेशियो बन जाता है, टाइम का वहां पे कोई मतलब बनता नहीं है टाइम खराब करके। हम बोले अच्छा ठीक है, समझ गए सर। इसका मतलब टोटल प्रॉफिट कितना हुआ, इसको पाँच रुपया, इसको आठ रुपया, मतलब तेरह रुपया। सवाल बोला नहीं सर तेरह नहीं हुआ है, छब्बीस हज़ार हुआ है। क्यों? आप सर वो चौवालीस मत ले लेना बेटा, घटा दो उसको। सर इसका तेरह का मान कितना दिया? हम बोले छब्बीस हज़ार। बात क्लियर हुआ क्या सर? कटा दीजिएगा। हम बोले एक का मान कितना हो जाएगा, बोलो बाबू दो हज़ार। बात क्लियर हुआ? हाँ सर बात क्लियर हुआ। सवाल पूछा किसका था, what is the Praveen. Praveen का मतलब कहाँ है? अच्छा ये प्रवीण यहाँ पर, ठीक है। तो आठ का मान मतलब एक का मान दो हज़ार, तो आठ का मान कितना होगा बोलो, आठ गुने दो हज़ार मतलब कितना, सोलह हज़ार। देख लो कौन सा ऑप्शन है सोलह हज़ार, एक बार आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर कौन सा देखे, ठीक करिए आगे उनके लिए, ठीक है। सोलह हज़ार ऑप्शन नंबर बी है, देख लीजिए, ठीक है। ऑप्शन तो कट रहा था ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक Partnership आपको पूरी तरह से क्लियर रहा होगा। अब सवाल आप प्रैक्टिस करिए, प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक था एज और Partnership, हमने रेशियो पढ़ा चुके हैं, तीन टॉपिक आपको मैं कवर अप करा चुका हूँ, है ना। मेंस में तो आग लगा ही देंगे, प्रीलिम्स में भी हम लोग तो उसी अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग फिर आगे बात करते हैं, मुलाकात करेंगे अगले टॉपिक के साथ हम लोग, ठीक है। तब तक के लिए गाइज आज के सेशन को मैं यही रोकना चाहूँगा। फिर बोलता है कि वीडियो आप लोग को अच्छा लगे गाइज तो जरूर शेयर करना, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, मैं फिर बता रहा हूँ गाइज। अगर किसी की आप हेल्प कर सकते हैं, अगर आप अच्छी जानकारी दे सकते हैं तो आप दे दीजिए। क्लियर है क्या? अच्छे कामों के लिए गाइज अगर किसी की हेल्प कर सकते हैं, इसमें कोई पैसा नहीं लगेगा वीडियो शेयर करने के लिए, ठीक है। आप करिए, पूरी Competition Community आपकी टीम आपके साथ खड़ी है और आगे भी रहेगी, ठीक है। सिलेक्शन के समझ रहे हो साथ भी और सिलेक्शन के बाद भी, ठीक। चलिए गाइज फिर मुलाकात करते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गाइज जय हिंद जय भारत।